नमस्कार दोस्तों, देश का अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस। बीते सत्तर सालों में हमने बहुत तरक्की की है। आज भारत विश्व का पांचवां सबसे बड़ा देश बन गया है और ये कोई छोटी बात नहीं है। पर इस तरक्की का एक पहलू ऐसा भी है जिसमें देश अभी भी काफ़ी पीछे है। तकरीबन पाँच में से तीन या चार लोग आज भी अपनी आर्थिक स्थिति को बहुत मजबूत नहीं मानते और उन्हें इस बात का आइडिया नहीं है कि जब वो रिटायर होंगे तब उनकी ज़िंदगी कैसी व्यतीत होगी। ये एक ऐसा विषय है जो कि ना स्कूल में पढ़ाया जाता है, ना कॉलेज में पढ़ाया जाता है और ज़्यादातर इवन माता पिता भी इस बात को बच्चों को ज़्यादा नहीं समझा पाते क्योंकि उन्हें खुद ज़्यादा आइडिया नहीं होता। इस वीडियो के माध्यम से मैं ये बेसिक इन्फॉर्मेशन हर उस नागरिक को पहुंचाना चाहता हूँ जो अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करना चाहता है, अपने बच्चों की, अपने परिवार की ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बनाना चाहता है। पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य में मैं इस वीडियो को डेडिकेट कर रहा हूँ women and man in uniform, जो देश की किसी ना किसी तरह से रक्षा करने में दिन रात जुटे रहते हैं। मुख्यतः इस वीडियो में जो मैं टॉपिक डिस्कस करूंगा, पहला टॉपिक होगा बिल्कुल बेसिक इन्फॉर्मेशन। ये वो चीज़ें हैं हर नागरिक को जिसके हाथ में पैसा है उसको पता होनी चाहिए। पैसा होना काफ़ी नहीं है, पैसे का निवेश करना पड़ता है, पैसे को बढ़ाना पड़ता है। पैसे के निवेश करने के लिए क्या-क्या विकल्प अवेलेबल है हमारे देश में। अगर आप कोई प्रॉपर्टी बनाना चाहते हैं तो संपत्ति कैसे खरीदें, उसके बारे में क्या-क्या पहलू हमें ध्यान रखने चाहिए। ज़िंदगी के कुछ बड़े आयोजन होते हैं जैसे बच्चों की पढ़ाई, उनकी शादी, उनकी तैयारी करने के लिए क्या किया जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक महिला सशक्तिकरण। जिन नंबरों की मैं बात कर रहा हूँ बहुत आसान तरीके से मैं उनको एक एग्जाम्पल के थ्रू दिखाऊंगा कि वो नंबर एक्चुअल में एक साल, दो साल, पाँच साल में कैसे होते हैं। शुरुआत करते हैं निवेश और संपत्ति कुछ बुनियादी अवधारणाओं से। बेसिक कॉन्सेप्ट, अगर आपके बच्चे बड़े हो रहे हैं, पंद्रह सोलह साल के हो गए हैं, तो मेरी राय में उनको भी पता होने चाहिए। पहला टॉपिक है वेतन यानी आय, वो सैलरी जो महीने भर काम करने के बाद आपको मिलती है। काफ़ी लोगों को इस सैलरी के लिए बहुत मशक्कत करनी पड़ती है, दस घंटे पंद्रह घंटे काम भी करना पड़ सकता है। काफ़ी लोग आप में से शायद घर से दूर रहते होंगे इस तनख्वाह को कमाने के लिए। ये जो तनख्वाह है जिसके लिए आप काम करते हैं, ये कोई व्यवसाय भी हो सकता है, इसको बोलते हैं सक्रिय यानी एक्टिव इनकम। अगर आप काम नहीं कर रहे हैं तो ये पैसा नहीं आएगा। अब जब आप रिटायर हो जाते हैं तो हो सकता है आपको पेंशन मिले, वो इनकम जो होती है वो होती है पैसिव इनकम, तो उससे आपका घर का खर्च चल जाएगा पर आपको अब उसके लिए काम नहीं करना पड़ता। ये भी हो सकता है आपने कोई इन्वेस्टमेंट डाल रखी हो, जैसे मान लीजिए कोई ज़मीन है जिसको आपने दुकान बनाई, उसको किराए पे चढ़ा दिया, वहाँ से किराया आता है, वो भी निष्क्रिय आय या पैसिव इनकम कही जाती है। तनख्वाह आती है, उसके आने के पहले लाइन लग जाती है खर्चों की। जैसे ही पैसा जमा हुआ तीस तारीख, एक तारीख, उसी दिन घर का किराया चला जाएगा, घर के जरूरी खर्च यानी तरकारी, मोबाइल का महीने का रिचार्ज करना होता है, बिजली का बिल भरना होता है। खर्चों में कुछ खर्च होते हैं वो होते हैं अनिवार्य, जैसे रोटी तो खानी है, अगर आप किराए घर में रहते हैं तो किराया भी देना पड़ेगा। आज की तारीख में तो मोबाइल को भी ज़रूरी चीज़ों में ही माना जाएगा, मोबाइल के बिना काम नहीं होता। कुछ खर्चे होते हैं वैकल्पिक खर्च, यानी कि अगर पैसा है तो आप करें, नहीं है तो आप छोड़ सकते हैं, फ्यूचर में कभी कर लेंगे। जैसे एग्जाम्पल कोई त्योहार है, त्योहार पे नया कपड़ा लेने का मन है, अगर पैसा है जरूर लीजिए, पैसा नहीं है तो इस साल मत लीजिए, अगले साल ले लीजिएगा या अगले त्योहार पे ले लीजिएगा। घर में पेंट है, अगर पैसा है करा लीजिए, अगर नहीं है तो अगले साल करा लेंगे। अगर तनख्वाह कम पड़ती है तो वैकल्पिक खर्च को कंट्रोल में रखना चाहिए। अब तनख्वाह आई, उसमें से कुछ पैसा खर्च किया, जो पैसा बच गया उसको बोलते हैं बचत, यानी कि सेविंग। सेविंग का मतलब इन्वेस्टमेंट नहीं है, सेविंग मतलब जो पैसा आपका बच गया है, खर्च नहीं हुआ है। ये ज्यादातर आपके बैंक अकाउंट में या घर में कैश की तरह रखा होता है। इस पैसे को हम करते हैं इन्वेस्ट। इन्वेस्टमेंट से ये पैसा बढ़ता है और जब पैसा बढ़ता है तो उसकी रिटर्न आगे जाकर आपकी इनकम में ऐड हो जाती है, यानी कि कुछ हिस्सा आएगा आपके काम करने से, कुछ पैसा आएगा आपकी इन्वेस्टमेंट से। ये कॉन्सेप्ट है इन्वेस्टमेंट का। इसको हम आगे और डिटेल में डिस्कस करेंगे। जैसे जैसे आपकी इन्वेस्टमेंट बढ़ती जाएगी साइज में, यानी कि शुरुआत में मान लीजिए पाँच हज़ार, फिर दस हज़ार, फिर पचास हज़ार, एक लाख, जैसे जैसे इन्वेस्टमेंट का साइज बढ़ता जाएगा उससे रिटर्न ज़्यादा से ज़्यादा आएगा और शायद एक दिन ऐसा आए कि इन्वेस्टमेंट का जो रिटर्न आपको मिल रहा है वो आपकी तनख्वाह से ज़्यादा है। यानी कि मान लीजिए आपकी तनख्वाह है पचास हज़ार और आपकी इन्वेस्टमेंट से आ रहा है पचपन हज़ार, तो आपकी कुल आय हो गई एक लाख पाँच हज़ार। अगर आपका खर्चा आपकी तनख्वाह में चल जाता था, यानी पचास हज़ार से कम था, तो अब आपका खर्चा सिर्फ आपकी इन्वेस्टमेंट से भी चल सकता है। जब ये दिन आ जाए तब कह सकते हैं कि हमारी फाइनेंशियल रिटायरमेंट हो गई है, जो हमारे खर्चे हैं अब हम उसको अपनी इन्वेस्टमेंट से ही मैनेज कर पा रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप काम करना बंद कर दें, नौकरी से इस्तीफा दे दें और घर बैठ जाएं। इसका सिर्फ मतलब यह है कि आपने अपनी जिंदगी की इन्वेस्टमेंट इतने अच्छे से करी है कि अब अगर तनख्वाह नहीं भी आए तो आपका गुजारा बढ़िया से चल जाएगा, आपका परिवार खुश रहेगा। ये एक ऐसी स्टेट है जिसमें हर इंसान को आने की पूरी पूरी कोशिश करनी चाहिए। और हंड्रेड परसेंट जब आपकी फिजिकल रिटायरमेंट आती है, यानी जब आपकी नौकरी से रिटायरमेंट होती है, उस स्टेज तक तो ये स्थिति आई जानी चाहिए, वरना रिटायरमेंट के बाद आपको खर्चे एकदम से कम करने पड़ सकते हैं। अब जब हमारे पास पैसा कुछ बच जाता है सेविंग में, तो हम उसको मान लीजिए एक एफडी में डाल देते हैं या उससे कोई शेयर खरीद लेते हैं, कोई प्रॉपर्टी खरीद लेते हैं, कई तरह की इन्वेस्टमेंट होती हैं, तो वो पैसा बढ़ता है। इन इन्वेस्टमेंट से आपको महीने के महीने या साल में कुछ आय भी मिल सकती है। तो जब आपका पैसा आपने किसी ऐसी चीज में लगाया है जिसमें आपका पैसा बढ़ रहा है और आपको थोड़ी इनकम भी मिल रही है, उसको बोलते हैं एसेट क्रिएट करना, संपत्ति बनाना। पर अगर आप पैसा किसी ऐसी चीज में खर्च रहे हैं जहां से कोई आय नहीं आएगी और जैसी वो वस्तु आपके घर में आई उसका दाम शायद जीरो हो जाए या आधा रह जाए, जैसे मान लीजिए एक मोबाइल फ़ोन, मैं मोबाइल फ़ोन को गलत नहीं बोल रहा हूँ, पर अगर आप मोबाइल फ़ोन सिर्फ फ़ोन करने के लिए लाते हैं, उससे कुछ पैसा नहीं कमाते हैं, तो मोबाइल फ़ोन जैसे ही घर में लाइए, मान लीजिए आपने बीस हज़ार रुपये का फ़ोन खरीदा, तो घर में लाते ही उसका दाम वैसे ही चौदह पंद्रह हज़ार रह गया, दो या तीन साल में उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। ऐसे खर्चों को बोलते हैं लायबिलिटी, देनदारी। ये खर्चे भी ज़रूरी होते हैं, ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं कि ये खर्चे अवॉइड करने हैं या बिल्कुल नहीं करने हैं, पर देख के करने हैं। ऐसा ना हो कि आपकी सैलरी या तनख्वाह का ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा हिस्सा का लायबिलिटी या देनदारी के खर्चों में लग जा रहा है और उसके बाद में जो आपकी सेविंग है वो ज़ीरो या इतनी कम हो कि आप खास बड़ी इन्वेस्टमेंट ना कर पाएं। जैसे पहले बोलते थे जितनी बड़ी चादर उतना ही पैर पसारिए। कर यानी टैक्स आपकी नौकरी और आपकी तनख्वाह पर डिपेंड करता है कि आपका टैक्स कितना और कैसा होगा। एक होता है डायरेक्ट टैक्स जो आपकी तनख्वाह से कटता है, फिर कुछ टैक्स होते हैं जैसे जीएसटी, जब भी आप कोई गुड्स या सर्विसेज यानी कुछ सामान खरीदें या किसी होटल में जाएं खाना खाएं तो उन सर्विसेज पे टैक्स लगता है जिसको बोलते हैं जीएसटी। कुछ और टैक्स होते हैं जैसे मान लीजिए आपने कोई प्रॉपर्टी ले रखी है तो उस पर कुछ सालाना हाउस टैक्स जाता है, आपकी तनख्वाह में से डायरेक्ट टैक्स कट के आपको मिलता है। ये भाग जो आपको मिला वो आपको पोस्ट टैक्स सैलरी बोलते हैं, यानी कर के बाद की तनख्वाह। मान लीजिए ये नंबर है बीस हजार, अब आपने इस बीस हजार रुपए में से मान लीजिए दो हजार रुपए खर्च के एक टिकट बुक कराई, उस टिकट पे जो भी जीएसटी लगता है पांच परसेंट दस परसेंट वो सर्विस आइटम की कॉस्ट में जुड़ा होता है। जो पैसा आप सेव कर रहे हैं और उसके बाद इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसमें जब प्रॉफिट होगा तो उस प्रॉफिट में भी कुछ टैक्स लग सकता है। सारे टैक्स बराबर नहीं होते। जैसे एग्जांपल, अगर आपकी इनकम ज्यादा है और आपने फिक्स डिपॉजिट कर रखा है तो उस पर तीस से बत्तीस परसेंट तक टैक्स लगेगा आपके इंटरेस्ट पे यानी ब्याज पे। पर अगर आपने उस पैसे को शेयर बाजार में लगाया है तो नए रेट्स के अकॉर्डिंग अगर आप एक साल बाद बेचते हैं तो उस पर साढ़े बारह परसेंट टैक्स लगेगा, एक साल से पहले बेचते हैं तो बीस परसेंट टैक्स लगेगा। टैक्स की दर जो आपकी इन्वेस्टमेंट पे लागू होती है उसमें दस बीस परसेंट तक का फर्क आ सकता है। इसके लिए टैक्स समझना बहुत जरूरी होता है। कुछ इंस्ट्रूमेंट ऐसे भी होते हैं जिनमें टैक्स नहीं लगता। जैसे मैं एग्जांपल, अभी आपने पीपीएफ में पैसा लगाया है तो उन इंस्ट्रूमेंट में जब आपको पैसा मिलेगा तो उस पे रिटर्न के ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता। ये मैं बात कर रहा हूँ दो हज़ार चौबीस की, टैक्स के लॉ फ्यूचर में चेंज हो सकते हैं। अब आपने देखा होगा कि महंगाई बढ़ रही है। जो सामान मान लीजिए बनिए की दुकान से पहले सौ रुपए में आया था, आज शायद वो एक सौ पंद्रह या एक सौ बीस रुपए में आता है। जब आपका खर्चा बढ़ता है तो उस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं महंगाई या इन्फ्लेशन। ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी इसलिए है कि मान लीजिए आज आपकी तनख्वाह, आपके हाथ में पैसा बीस हज़ार आता है और आप इसमें से पंद्रह हज़ार रुपये खर्च कर रहे हैं, पाँच हज़ार रुपये बचा रहे हैं। अब हो सकता है अगले साल आपकी तनख्वाह बढ़ के इक्कीस हज़ार हो जाए, पर अगर महंगाई ज़्यादा है तो हो सकता है ये खर्चा बढ़ के सत्रह हज़ार हो जाए। तो जहां यहाँ पे आप पाँच हज़ार रुपये महीने का बचा पा रहे थे, यहाँ आप चार हज़ार बचा पाएंगे। कहीं ऐसा ना हो कि एक दिन ऐसा है जब महंगाई इतनी बढ़ जाए कि आपका खर्चा मान लीजिए हो जाए पच्चीस हज़ार और आपकी तनख्वाह हो चौबीस हज़ार। उस टाइम पे या तो आपको अपना खर्चा कम करना पड़ेगा या फिर कहीं से पैसा उधार लेना पड़ेगा। अब एक बात समझिए कि जैसे मैंने एग्जांपल लिया था, आपकी तनख्वाह बीस हज़ार है और आपका खर्चा पंद्रह हज़ार का है, इन्फ्लेशन लगती है पंद्रह हज़ार रुपए पे, जो आपका पाँच हज़ार बच गया है उसको आपको ऐसे इन्वेस्ट करना है कि उसमें जो नेट रिटर्न आपको आए वो इन्फ्लेशन की दर से ज़्यादा है, महँगाई दर से ज़्यादा है। यानी कि अगर महँगाई दर पाँच परसेंट है तो आपका पैसा कम से कम साढ़े पाँच छः परसेंट पे बढ़ना चाहिए। अगर वो नहीं बढ़ेगा तो जो सामान आज आप मान लीजिए सौ रुपए में खरीद पा रहे हैं और आपने वो सौ रुपया फ्यूचर में खर्चने के लिए इन्वेस्ट किया है, तो फ्यूचर में अगले साल वो सामान मान लीजिए आएगा एक सौ छह का और आपने पाँच परसेंट पे इन्वेस्ट किया तो आपके हाथ में रह जाएँगे एक सौ पाँच रुपए ही, एक रुपया कम पड़ जाएगा। इसमें इंपॉर्टेंट है कि जो आपकी इन्वेस्टमेंट है उसमें से आपको टैक्स कम करना है और आपको उसमें से इन्फ्लेशन यानी महँगाई दर जो है उसको घटाना है। इनको काटने के बाद जो पैसा बच गया वो नेट नेट आपके हाथ में आया। वो अगर आपने सौ रुपया लगाया था तो सौ से ज्यादा होना चाहिए। अगर ये कॉन्सेप्ट आपने समझ लिया तो आपकी समृद्धि को बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। पर अगर आप ऐसा नहीं कर पाए तो महँगाई आपकी कमर तोड़ देगी, आपको खर्चे कम करने पड़ेंगे और फाइनेंशियल रिटायरमेंट तो भूल ही जाइए। हम में से बहुत लोग जिनकी तनख्वाह थोड़ी कम होती है वो कहते हैं कि हम रिस्क नहीं ले सकते, यानी जो पैसा हमारे हाथ में है उसको हम जोखिम में नहीं डाल सकते। ये एक ऐसा टॉपिक है जो हम सबको गरीब रखता है। देखिए, रिस्क का मतलब ये नहीं है कि आपका पैसा डूब जाएगा। पॉसिबल है आपने किसी स्टॉक मार्केट में किसी कंपनी में पैसा लगाया था और वो कंपनी डूब जाए, उसका दिवालिया निकल जाए, वो पैसा आपका हो सकता है डूब जाए। अपना सारा पैसा एक कंपनी में क्यों लगाना है? पाँच दस कंपनी में डिवाइड करके लगा दीजिए। सारा पैसा स्टॉक मार्केट में क्यों लगाना है? कुछ पैसा पीएफ में रखिए, कुछ पैसा एफडी में रखिए, कुछ सोने में रखिए। सब कुछ तो एक दिन में खराब नहीं होगा। उसके अगर आप स्टॉक मार्केट की बात करें, अगर आपने ठीक ठाक जगह पे पैसा लगाया है, अच्छी कंपनी पैसा लगाया है, मार्केट ऊपर नीचे जाती रहती है, पर आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि मार्केट गिरने के बाद बढ़ी ना हो। हो सकता है कुछ महीने में भी एक साल दो साल तक मार्केट डाउन रहे, आपकी इन्वेस्टमेंट नीचे आ जाए। उसके बाद जैसे जैसे देश आगे प्रगति करेगा मार्केट फिर बढ़ जाएगी। पर यह सोच के कि पैसा डूब ना जाए, अगर आप रिस्क कम करने के लिए पैसा कम रिटर्न वाली स्कीम में ही लगाएँगे तो, तो कभी पैसा बढ़ेगा ही नहीं। काफी लोग एफडी में पैसा लगाते हैं कि एफडी में रिस्क नहीं होता। हाँ, बैंक डूबने के चांस बहुत कम होते हैं, पर यह मान के चलिए कि एफडी में भी सरकार सिर्फ पाँच लाख रुपए की गारंटी देती है। अगर कोई बैंक बंद हो गया जिसमें आपका पैसा था, मान लीजिए आपका अगर दस लाख रुपया था, आपको पर पैन कार्ड पाँच लाख रुपया ही मिलेगा। हाँ, आप इस पैसे को दो बैंक में रख सकते हैं, दोनों बैंक तो इकट्ठे नहीं डूबेंगे तो दोनों में आपका पाँच पाँच लाख रुपया सेफ है। पर जैसे जैसे आपका पैसा बढ़ेगा, कितने बैंक में अकाउंट खोलेंगे? ऐसे ही रिस्क में एक इंपॉर्टेंट चीज होती है कितनी अवधि के लिए पैसा लगा रहे हैं।
अगर आप 20 साल आगे मान लीजिए अपने बच्चे की शादी के लिए कुछ पैसा रख रहे हैं या उसके कॉलेज के लिए पैसा रख रहे हैं, तो आपके पास बहुत समय है। अगर स्टॉक मार्केट थोड़ी नीचे आ भी गई और आपने पैसा मान लीजिए म्यूचुअल फंड के थ्रू लगाया है, नीचे आएगा, साल में दो साल में फिर बढ़ जाएगा, हो सकता है फिर नीचे आए फिर बढ़ जाए। जब 15-16 साल 17 साल हो जाएं, 2-3 साल बचे हों, तब पैसे को निकाल लीजिए, क्योंकि इसके आगे अगर मार्केट गिरी तो जब आपको पैसे की जरूरत हो, हो सकता है तब तक मार्केट बढ़े नहीं। इस समय पे पैसा एफडी में डाल दीजिए। रिस्क का एक और इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि रिस्क अगर हो गया तो आपको कितना फर्क पड़ेगा। जैसे मान लीजिए अगर आपके पास में कुल पैसा है 5 लाख, उसमें आपने 4 लाख रुपया रखा है एफडी के अंदर और 1 लाख रुपया लगाया है मान लीजिए किसी म्यूचुअल फंड में। अब उस म्यूचुअल फंड में अगर मार्केट गिरी तो थोड़ा नुकसान हो सकता है, ये 1 लाख रुपया हो सकता है गिर के अस्सी हजार रुपये रह जाए। बाद में कुछ महीने कुछ साल बाद यही पैसा आपका 1.5 लाख रुपया भी हो सकता है। तो कुछ समय के लिए जो रिस्क है उसमें आपका बीस तीस हजार रुपये का नुकसान हो सकता है। वो नुकसान भी तब होगा जब आप इस म्यूचुअल फंड को नुकसान में बेच देंगे, इसको आगे नहीं रखेंगे, वरना नुकसान कवर हो जाएगा। तो जैसे बम के धमाके में छोटा बम है वो नुकसान कम करता है, बड़ा बम ज्यादा नुकसान करता है। ऐसे ही आपको ये देख के चलना है कि जो आप रिस्क ले रहे हैं, रिस्क इतना बड़ा ना लें कि आपका नुकसान आपकी पहुंच से या आपकी क्षमता से ज्यादा हो जाए। आपने देखा होगा आपके करीब में हो सकता है किसी ने रिस्क लेके दुकान डाली हो, दुकान चल निकली हो और अब इतनी समृद्धि आ गई हो कि पैसा काफी हो परिवार के पास, पर जिसने वो रिस्क नहीं लिया, दुकान नहीं डाली, वो अपनी तनख्वाह के ऊपर गुजारा करता रहेगा, काम करता रहेगा। फाइनल कॉन्सेप्ट है पोर्टफोलियो का। इसके लिए मेरा एक फेवरेट एग्जाम्पल है मसालेदानी का। आपने रसोई में मसालेदानी देखी होगी, कई तरह के मसाले होते हैं, जैसे मिर्च है, जीरा है, हल्दी है। हर मसाले का अलग पर्पस होता है। घर में 10-20 तरह के पकवान होते हैं, इनको आप मान लीजिए अपनी ज़रूरत। हर पकवान में कुछ मसाले डलते हैं पर सारे नहीं डलते। वैसे ही आपकी हर ज़रूरत के हिसाब से आपको इन्वेस्टमेंट अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट में करने में फ़ायदा होता है। जैसे कुछ इन्वेस्टमेंट में फिक्स्ड डिपॉजिट बेटर रहेगा। अगर आपको 10-15 साल 20 साल के लिए पैसा लगाना है तो शायद म्यूचुअल फंड, इक्विटी, ईटीएफ, सोना ये सब ज़्यादा अच्छे रहेंगे। कुछ पैसा पीपीएफ टाइप के इंस्ट्रूमेंट डाल के रखेंगे तो उनमें जो भी पैसा आपको फाइनली मिलेगा उस पर टैक्स नहीं लगेगा, लमसम पैसा इकट्ठा हो जाएगा। इस कॉन्सेप्ट जिसमें हम अपने पैसे को अपनी ज़रूरत के हिसाब से अलग-अलग तरह से इन्वेस्ट करते हैं उसको बोलते हैं पोर्टफोलियो। ये कॉन्सेप्ट जब आपका ठीक से बन जाएगा तो लंबी अवधि की इन्वेस्टमेंट से रिटर्न बहुत बढ़िया आ सकते हैं। स्टॉक मार्केट जैसे एग्जांपल म्यूचुअल फंड के थ्रू आप इन्वेस्ट करें तो पिछले कम से कम 5-7 साल 8 साल में म्यूचुअल फंड ने 14 से 15% तक की रिटर्न दी होगी। अब इस रिटर्न की गारंटी नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि आपने आज पैसा डाला तो अगले साल आपका पैसा 15% बढ़ जाएगा। अगर इनमें से कोई भी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो तो वीडियो का यह हिस्सा दोबारा जरूर देखिएगा बाद में। हम में से काफी लोगों के पास महीने के अंत में कुछ पैसा बच जाता है। क्वेश्चन ये होता है कि निवेश करें कैसे, कहाँ करें। निवेश करने के लिए सबसे बेसिक चीज जो आपको चाहिए वो है एक सेविंग बैंक अकाउंट। अगर आपके पास तनख्वाह आ रही है तो आपके पास एक सेविंग बैंक अकाउंट तो ऑलरेडी होगा, आपको ऑलरेडी तनख्वाह इसी अकाउंट में ही मिल रही होगी। जो तनख्वाह आपके सेविंग बैंक अकाउंट में जमा होती है उसमें टैक्स अगर आपके ऊपर लागू है तो वो कट के आता है। ऐसे ही अगर मान लीजिए रिटायरमेंट का कोई भी बेनिफिट ऐसा है जिसके लिए आपकी तनख्वाह से पैसा कटना होता है, वो पहले ही कट चुका होता है। जो तनख्वाह आपके अकाउंट में जमा होती है वो पोस्ट टैक्स जमा होती है और ये पैसा अब आप खर्च या इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब मान लीजिए तनख्वाह हमारे अकाउंट में जमा हो गई बीस हजार रुपए, इस पे क्या करना चाहिए? अगर आप कुछ भी नहीं करेंगे तो सेविंग बैंक अकाउंट पे आपका बैंक आपको तकरीबन तीन साढ़े तीन परसेंट के आसपास ब्याज देता है। इतना पैसा आपको हर क्वार्टर यानी कि हर तिमाही के बाद मिल जाएगा। यानी आपके अकाउंट में मान लीजिए अगर एक लाख रुपया पड़ा है तो तीन परसेंट सालाना दर के हिसाब से तकरीबन साढ़े सात सौ रुपया आपके अकाउंट में हर तिमाही के बाद जमा हो जाएगा, वो आपका ब्याज है। पर अगर महँगाई दर छह परसेंट है तो पुराना एग्जाम्पल जो मैंने बताया था, ये ब्याज महँगाई दर से कम है, तो जो पैसा आपको मिल रहा है उससे आपकी समृद्धि बढ़ेगी नहीं, कम होगी। तो सेविंग बैंक में तो पैसा रखने से काम चलेगा नहीं, आगे क्या करना है? तो बैंक में एक इंस्ट्रूमेंट और अवेलेबल होता है, इसको बोलते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट। आप कुछ अवधि के लिए अपना पैसा बैंक को दे देते हैं और बैंक उस अवधि के हिसाब से आपको ब्याज देता है। मान लीजिए उस पैसे की आपको दो साल तक जरूरत नहीं है, आपने बैंक को बोला दो साल के लिए मेरे पैसे रख लीजिए और मुझे दो साल के बाद ब्याज दे दीजिएगा, तो बैंक उसमें तकरीबन आपको छह साढ़े छह परसेंट के आसपास ब्याज दे देगा, जो सेविंग बैंक इंटरेस्ट के डबल है, दुगना है। अगर महँगाई दर भी छह परसेंट है तो तकरीबन तकरीबन आपने महँगाई दर को काबू में ले लिया। प्रॉब्लम आएगी अगर आपका ब्याज काफी बढ़ गया और इस छह परसेंट के ऊपर आपको टैक्स भी देना पड़ रहा है। टैक्स की दर दस, बीस, तीस परसेंट कितनी भी हो सकती है। जैसे आपकी समृद्धि बढ़ेगी टैक्स आएगा ही आएगा, टैक्स देना पड़ेगा। तो जब टैक्स देंगे तो ये छह परसेंट आपके हाथ में चार साढ़े चार परसेंट ही रह जाएगा और फिर से आप महँगाई दर के पीछे हो गए। एफडी का ही एक और ऑप्शन होता है जिसको बोलते हैं आरडी या रेकरिंग डिपॉजिट। आरडी में क्या होता है कि मान लीजिए आपको पता है कि आपकी तनख्वाह का एक हिस्सा हर महीने बच ही जाता है, उतना खर्चा आपका नहीं है। मान लीजिए आप हजार रुपया बचा पाते हैं। अब हजार रुपए की एफडी तो आप हर महीने क्या करेंगे, इतना ना समय होता ना इतना बड़ा अमाउंट है। तो आप बैंक को क्या बोलेंगे कि हर महीने चार तारीख को मेरे अकाउंट में से हजार रुपया आप डेबिट कर लो, निकाल लो और उसको मेरी आरडी में जोड़ दो। पहले महीने में हजार रुपया, दूसरे महीने में हजार और ऐड हो जाएगा, इस महीने का ब्याज ऐड हो जाएगा तो आपका शायद दो हजार दस रुपया हो जाएगा। ऐसे करके ये बढ़ता रहेगा। अगर आपने एक साल तक की आरडी करी है तो बारह हजार तो मूल जमा हो जाएगा और उस पर कुछ ब्याज भी मिल जाएगा। मान लीजिए आपके घर में होली या दिवाली को एक बड़ा त्योहार होता है और उस त्योहार पे पैसा चाहिए होता है, तो एक साल पहले एक आरडी खोल दीजिए हजार दो हजार रुपए की और त्योहार के कुछ दिन पहले उसको मैच्योर करा लीजिए। तनख्वाह कम पड़ने की प्रॉब्लम नहीं होगी फिर उस महीने। अब अगर एफडी के ऊपर रिटर्न चाहिए तो उसके ऊपर एक इंस्ट्रूमेंट आता है बॉन्ड। बॉन्ड कुछ कुछ एफडी जैसा ही होता है पर उसमें रिस्क थोड़ा ज्यादा होता है। बॉन्ड की एक खासियत ये होती है कि उसमें अगर रिस्क ज्यादा होता है तो उसका रिटर्न भी ज़्यादा होता है। जैसे कुछ microfinance कंपनी बॉन्ड के ऊपर 12 परसेंट तक ब्याज आराम से दे देती है, कुछ ज़्यादा भी दे देती हैं। कुछ बॉन्ड होते हैं बैंक्स के, इवन सरकारी बैंक्स के, उसमें मान लीजिए आठ परसेंट मिलता है। ये आठ परसेंट एफ से ज़्यादा है। क्या ये ज़ीरो परसेंट रिस्क है? नहीं, एफडी में भी ज़ीरो नहीं होता। यहाँ थोड़ा रिटर्न ज़्यादा है, थोड़ा रिस्क ज़्यादा है। अगर आप पहले वाले बॉन्ड में जब डाल रहे हैं तो आपको पाँच परसेंट ब्याज ज़्यादा मिल रहा है हर साल। तो अगर आप कुछ पैसा थोड़ा रिस्क ले सकते हैं तो उसको किसी बॉन्ड में डाल सकते हैं। कुछ बॉन्ड होते हैं जिनको बोलते हैं टैक्स सेविंग बॉन्ड। अगर मान लीजिए आपने कुछ प्रॉपर्टी बेची है और उस प्रॉपर्टी के ऊपर काफी टैक्स बन रहा है, तो उस रिटर्न पे या तो आप टैक्स दे दीजिए या फिर उसको टैक्स फ्री बॉन्ड में लगा दीजिए। पाँच साल तक ब्याज मिलता रहेगा, तकरीबन छह सात परसेंट ब्याज मिलता है और आपका बीस तीस परसेंट टैक्स बच जाएगा। अब हमारे देश में सबसे पुराना तरीका सेविंग करने का, इन्वेस्टमेंट करने का रहा है गोल्ड। गोल्ड कई तरीके से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आप सिक्का खरीद सकते हैं, आप ज्वेलरी खरीद सकते हैं। आजकल गोल्ड को इन्वेस्ट करने के डिजिटल फॉर्मेट भी होते हैं, जैसे आप गोल्ड का कोई ईटीएफ खरीद सकते हैं, सोवरन गोल्ड बॉन्ड खरीद सकते हैं। गोल्ड की एक खासियत है, गोल्ड तीन चार साल पाँच साल बिल्कुल बैठा रहता है, कभी कभी नीचे भी चला जाता है। फिर मान लीजिए कोई बड़ी विपदा आ जाए, जैसे पेंडेमिक आया, तो गोल्ड उसमें काफी बढ़ जाता है। पेंडेमिक में गोल्ड का दाम डबल हो गया था। इस बजट के अंदर सरकार ने गोल्ड के ऊपर तकरीबन 9% ड्यूटी कम करी है, उसके बाद गोल्ड कुछ सस्ता भी हो गया है। अब इसका एक फायदा है, नए निवेशक को फायदा मिल गया, गोल्ड सस्ता हो गया, पुराने निवेशक का 9% का नुकसान भी हो गया क्योंकि बाजार में गोल्ड का दाम गिर गया। अब सरकार एक लिमिट से ज्यादा टैक्स कम कर नहीं सकती, अभी छह परसेंट पे टैक्स ऑलरेडी आ गया, पंद्रह परसेंट से गिर के इसके और नीचे कितना चला जाएगा। जैसे गोल्ड है वैसे सिल्वर भी होता है। सिल्वर के अंदर आप सिक्का ले सकते हैं, ज्वेलरी भी ले सकते हैं। सिल्वर का रेट थोड़ा कम होता है, सिल्वर की ज्वेलरी भी कम पहनी जाती है। महिलाएँ प्रेफर करती हैं गोल्ड की ज्वेलरी। हाँ, अगर समृद्धि कम है तो सिल्वर भी चलेगा, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। पिछले पंद्रह बीस साल में गोल्ड के दाम सिल्वर के मुकाबले बड़े ज्यादा हैं। इस बात से ऐसी कोई गारंटी नहीं होती कि फ्यूचर के अंदर गोल्ड ज्यादा बढ़ेगा या सिल्वर ज्यादा बढ़ेगा या ये कब बढ़ेंगे। पर सोना या चांदी में इन्वेस्टमेंट का कुछ हिस्सा करने में, स्पेशली अगर आपको लॉन्ग टर्म रखना है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। स्पेशली अगर आपको अपने बच्चे, भले ही वो लड़का हो या लड़की, उसकी शादी के लिए कुछ पैसा जोड़ना है और आपको लगता है शादी में कुछ जेवर में पैसा लगेगा, तो कुछ पैसा आप सोने में डाल के ऐसे रख सकते हैं। और आज के ज़माने में सोना, ज्वेलरी या सिक्का घर में रखना उतना सेफ नहीं होता, वो देख के करिएगा। अगर आपकी सरकारी नौकरी है या आपने कोई पेंशन फंड खरीद रखा है तो सा-, तो रिटायरमेंट के बाद में आपको पेंशन मिलेगी। प्राइवेट नौकरियों में और काफ़ी सारी सरकारी नौकरियों में भी प्रोविडेंट फंड कटता है, आप उसमें हर महीने तनख्वाह में से कुछ पैसा डालते हैं और साल के एंड में जो ब्याज बनता है आपकी पुरानी इन्वेस्टमेंट वो ऐड हो जाता है। जब आप रिटायर हो जाते हैं तो वो पैसा आपको मिल जाता है। पीपीएफ एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है, आपके हाथ में है, करना है करिए, नहीं करना है मत करिए। चलता ये भी पीएफ की तरह से है। इन दोनों का बोर्ड कॉमन होता है जो कि डिसाइड करता है कि पैसा कहाँ और कैसे इन्वेस्ट होगा। पीपीएफ का भी रिटर्न टैक्स फ्री होता है, पीएफ का भी रिटर्न टैक्स फ्री होता है। मैं बात कर रहा हूँ सन 2024 में, जिसमें कि ये रिटर्न टैक्सेबल नहीं है। ऐसे ही ग्रेचुटी होती है, अगर आपने एक कंपनी में पाँच साल तक नौकरी करी है तो कुछ ग्रेचुटी इकट्ठी हो गई है, वो आपको पाँच साल बाद मिल जाएगी। ये भी एक रिटायरमेंट का ही इंस्ट्रूमेंट माना जाता है, लॉन्ग टर्म सर्विस का इंसेंटिव मानते हैं। अगर आप एक कंपनी में ज़्यादा लंबा रुके हैं तो आपको ग्रेचुटी मिल जाएगी। बीमा यानी इंश्योरेंस कई प्रकार के होते हैं। एक होता है हेल्थ इंश्योरेंस। अब इसको इन्वेस्टमेंट में क्यों बोल रहा हूँ, अगर आपके पास में हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है और अगर कोई प्रॉब्लम हो गई घर के अंदर, कोई बीमार ज़्यादा पड़ गया, हॉस्पिटल जाके इलाज कराना पड़ा, तो वो पैसा कहाँ से जाएगा? आपके तनख्वाह या आपकी सेविंग्स में से। अगर आपकी सरकारी नौकरी है तो हो सकता है आपके पास में सीजीएचएस की फैसिलिटी हो। प्राइवेट नौकरी वालों को, काफ़ी लोगों को ऐसी हेल्थ इंश्योरेंस उनकी कंपनी की तरफ से भी मिलती है। अब एक इंश्योरेंस और होती है जिसको बोलते हैं लाइफ इंश्योरेंस। लाइफ इंश्योरेंस में क्या होगा, अगर आपकी किसी वजह से मृत्यु हो गई या ऐसी कोई दुर्घटना हो गई जिसमें आपकी काम करने की क्षमता चली गई, तो आपको एक लमसम पैसा इंश्योरेंस के लिए मिल जाएगा, मृत्यु के केस में आपके परिवार को मिल जाएगा उनका आगे का गुजर बसर चलाने के लिए। एक और तरीका होता है इंश्योरेंस का जिसको बोलते हैं यूलिप। यूलिप में ऐसी पॉलिसी होती है जिसमें आप हर साल कुछ किश्त देते हैं। इसमें क्या होता है कि अगर बीच में पॉलिसी में अगर मृत्यु हो गई तो यूलिप का जो सम एश्योर्ड था, यानी कि जो फाइनल पैसा था, वो आपके परिवार को मिल जाएगा। अगर यूलिप की पॉलिसी खत्म होने तक मृत्यु नहीं हुई तो कुछ लमसम पैसा आपको मिल जाएगा। अलग अलग यूलिप्स का अलग अलग स्ट्रक्चर होता है। यूलिप इंश्योरेंस होती है, इन्वेस्टमेंट नहीं, इसलिए क्योंकि इसका रिटर्न बहुत ज़्यादा नहीं होता। तो ये मत मानिए कि शेयर बाजार में म्यूचुअल फंड से, ईटीएफ से या किसी शेयर खरीदने से जो पैसा आ सकता है उतना पैसा यूलिप से आ जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला। और ज़्यादातर क्या होता है, मान लीजिए आपने एक यूलिप ऐसा लिया जिसकी वैल्यू एक लाख रुपए है, यानी कि जब वो मैच्योर होगी बीस साल बाद आपको एक लाख रुपया मिल जाएगा। आप हज़ार रुपया महीने का दे रहे हैं। आज शायद आपको लगे एक लाख रुपया काफ़ी है, बीस साल बाद उस एक लाख रुपए की कुछ खास वैल्यू नहीं होगी। इस वीडियो के एंड में मैंने कुछ सैंपल दिखाए हैं ये दिखाने के लिए कि बीस साल बाद कितना पैसा होना चाहिए एक लाख की जगह। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं, आर्म्ड फोर्सेज में हैं, तो एक चीज़ ज़रूर देखिएगा कि जब आपकी सेवानिवृत्ति हो जाएगी, जब आप रिटायर हो जाएंगे, तो आपके पास कौन-कौन सी इंश्योरेंस अवेलेबल होंगी लाइफ की, हेल्थ की। अगर हैं बहुत बढ़िया बात है, नहीं है तो शुरू में ही अपनी एक प्राइवेट इंश्योरेंस ले सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है प्रीमियम काफ़ी बढ़ जाते हैं। अब हमने इंस्ट्रूमेंट तो देख लिया, अब इनको यूज़ कैसे करें। ज़्यादातर केसेस में सारे बैंक्स आपको दो तरह के अकाउंट देते हैं। एक तो मैंने आपको बताया सेविंग बैंक, तो सेविंग बैंक में आपका सेविंग बैंक का हो गया, एफडी का हो गया, आरडी का हो गया। उसके अलावा सारे बैंक आजकल सरकारी बैंक भी आपको अपने सेविंग बैंक अकाउंट के साथ में एक डीमैट अकाउंट खोलने का ऑप्शन देते हैं, जिसके थ्रू आप बॉन्ड खरीद सकते हैं, आप इलेक्ट्रॉनिक तरीके से सोना या चांदी भी खरीद सकते हैं, जैसे सोने चांदी का ईटीएफ खरीद लिया। ऐसे अगर आपने शेयर बाजार में पैसा लगाया है, डायरेक्ट कोई शेयर खरीदा है या आपने कोई ईटीएफ डाला है या आपने कोई म्यूचुअल फंड खरीदा है, ये सब भी आपके डीमैट में लिंक हो जाते हैं और आपको अपने मोबाइल फ़ोन में भी करंट स्टेटस की भाई भी इसकी कितनी वैल्यू हो गई है, अगर आप चाहें कि भाई अभी कुछ अकाउंट में पैसा बच गया है तो मैं एक ईटीएफ खरीद लूँ, ये सब चीज़ें आप ऑनलाइन अगर आपके पास इंटरनेट एक्सेस है तो आप कभी भी कर सकते हैं। ये सारी सुविधा आपको आजकल अपने मोबाइल फ़ोन पे हर बैंक में मिल जाती है। ज़्यादातर बैंक आपको आजकल पीपीएफ खोलने की फैसिलिटी दे देते हैं, ऑनलाइन खोल लीजिए और पैसा जमा कर दीजिए, साल में एक किश्त देनी ज़रूरी होती है। तो एक अच्छे बैंक में, सरकारी हो या प्राइवेट, सेविंग बैंक और उसके साथ में एक लिंक किया हुआ डीमैट अगर आपके पास में है तो उसमें आप हर इंस्ट्रूमेंट को खरीद सकते हैं। हम सब लोगों का सबसे बड़ा सपना होता है अपने खुद के घर में रहने का या अपनी कुछ संपत्ति बनाने का, प्रॉपर्टी बनाने का। और पैसा आपके पास कम हो, ज़्यादा हो, जितना भी हो, सब लोगों के लिए संपत्ति खरीदते वक्त पैसा हमेशा कम पड़ जाता है। उसका रीज़न है कि प्रॉपर्टी हर कोई अपनी हैसियत से ज़्यादा बड़ी अच्छी खरीदना चाहता है। एक बार खरीदनी होती है ज़िंदगी में, दो बार खरीद लेंगे तो एक अच्छा घर ले लो, एक अच्छी दुकान ले लो। हर कोई अपनी पहुँच से थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करता है, इसीलिए डिसीजन मुश्किल हो जाता है। तो इस सेक्शन में हम बात करेंगे संपत्ति कैसे खरीदें। एक तो आप रियल एस्टेट में अगर इन्वेस्ट करना चाहें तो कुछ ऑप्शन होते हैं। एक होता है ज़मीन खरीदना। जैसे अगर आप किसी गांव में रहते हैं स्पेशली, तो आप ज़मीन खरीद सकते हैं खेती के लिए, आप ज़मीन खरीद सकते हैं अपना घर बनाने के लिए। उस ज़मीन के ऊपर आप मिक्स्ड यूज़ भी कर सकते हैं, यानी कि नीचे दुकान है ऊपर घर है, या अगर बड़ी ज़मीन है तो पीछे घर है आगे दुकान है। आप ये भी कर सकते हैं कि घर आप दो मंजिला बना लें और उसमें से एक मंजिल किराए पे चढ़ा दें, एक मंजिल पे खुद रह लें, उससे कुछ किराए की इनकम भी शुरू हो जाती है। ज़मीन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट होती है, ज़मीन के दाम ज़्यादातर बढ़ते ही हैं। अगला विकल्प होता है अपार्टमेंट खरीदना। मीडियम और बड़े शहरों के अंदर एक ज़मीन के टुकड़े के ऊपर बिल्डर बड़े-बड़े अपार्टमेंट बना देते हैं, पाँच मंजिला, दस मंजिला। आप उसमें से एक अपार्टमेंट खरीद लेते हैं। ज़मीन खरीदना, घर बनाना, उस सब का झंझट नहीं रहता। उसमें काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ बिल्डर बना के देता है, जैसे एग्जांपल पानी है, सीवेज है, उन सब के सिस्टम ऑलरेडी बने बनाए मिलते हैं, बिजली बनी मिलती है, काफ़ी बार जनरेटर बैकअप होता है। अपार्टमेंट के भी दाम सालों साल बढ़ते ही हैं यूजली। एक और तरीका होता है इन्वेस्टमेंट करने का, दुकान डालना। दुकान आप ज़मीन के ऊपर खुद बना सकते हैं। कुछ ज़मीन डिसाइड होती है, जैसे मार्केट होती है, मार्केट में कुछ दुकानें बनी बनाई होती हैं, आप दुकान खरीद सकते हैं, उसमें कुछ व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। शहरों के अंदर ये दुकान एक मॉल के अंदर भी हो सकती है। अब आप इसमें कुछ भी तरह की इन्वेस्टमेंट करें, एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट तो ये है कि आपकी जो ज़मीन है या जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो सेफ होनी चाहिए। जैसे आपने पिछले एक महीने में देखा होगा हिंदुस्तान के बहुत हिस्सों में फ्लड आया है और काफ़ी सारे घर, काफ़ी दुकानें, काफ़ी ज़मीन बर्बाद हो गए हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि मान लीजिए एक पहाड़ है, तो पहाड़ के स्लोप के ऊपर घर बनाने से, ज़मीन बनाने से कोई खास फ़ायदा नहीं होगा। किसी ना किसी दिन यहाँ पे लैंडस्लाइड होगी और सब आपकी इन्वेस्टमेंट पैसा बर्बाद हो सकता है। तो जो प्लेन्स हैं जहाँ पे कि ये सब प्रॉब्लम होने की उम्मीद कम हो, वहाँ लेने में फ़ायदा है। ऐसे ही आपका जो प्रॉपर्टी है वो बाढ़ के रास्ते में नहीं होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा पानी बरस गया या कोई बादल फट गया तो ऐसा ना हो कि आपने जो इन्वेस्टमेंट किया वो बह जाए। काफ़ी बार रिस्क वाली प्रॉपर्टी सस्ती मिलती है, इस चक्कर में लोग ले लेते हैं कि भाई दूसरी जगह तो महँगी है, इतना मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, इतना मेरे पास पैसा नहीं है। अब अगर आपको पैसा चाहिए तो आपको कुछ विकल्प चाहिए। एक तो ऑब्वियसली है कि आपके पास में पैसा है, आपने सीधे कैश डाउन जाके खरीद लिया। ये पैसा तो तभी होता है जब आपके पिताजी ने या दादाजी ने आपके लिए कोई प्रॉपर्टी या पैसा छोड़ दिया है, या फिर आप वेट करते हैं 10-20 साल तक जोड़ जोड़ के पैसा इकट्ठा करें फिर जाके खरीद लें। अगर आपके पास कोई पुश्तैनी जमीन या घर है, हो सकता है पुराना घर अब छोटा पड़ता हो या उसका स्टाइल पुराना रह गया हो, बेच दीजिए, नया ले लीजिए। जो पैसा कम पड़ता है उसके लिए आप ऋण ले सकते हैं। ऋण में तकरीबन 20% हिस्सा तो आपको देना ही पड़ेगा, यानी कि अगर 5 लाख की प्रॉपर्टी है तो 1 लाख आपको देना पड़ेगा, 4 लाख का आप लोन ले सकते हैं। उसके बाद उसकी किश्त हर महीने देते रहिए, 5 साल, 10 साल, 20 साल, शहरों में तो कई बार 30-30 साल के भी लोन मिल जाते हैं। एक और ऑप्शन होता है कि स्टार्टिंग में बहुत महँगा, बहुत बड़ा घर या प्रॉपर्टी मत खरीदिए, छोटा सा ले लीजिए, एक छोटी सी ज़मीन खरीद के डाल दीजिए। 2-3 साल 4 साल में जब उसका दाम बढ़ जाए तो उसको बेच के एक बड़ी ज़मीन थोड़ी ले लीजिए, या फिर उसी टाइम पे अगर और पैसे इकट्ठा हो जाए तो उसके ऊपर एक घर बना लीजिए। धीरे धीरे करके अपग्रेड करते जाइए, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो ये एक सेफ तरीका है जिसमें आपका ब्याज भी ज़्यादा नहीं जाता, धीरे धीरे प्रगति होती रहती है लाइफ में। जैसे जैसे आपका परिवार बढ़ता जाएगा और आपकी ज़रूरतें बढ़ती रहेंगी और आपकी तनख्वाह बढ़ती रहेगी। अगर आप डिफेंस, नेवी, एयरफोर्स किसी भी तरह से एसोसिएटेड हैं तो काफ़ी सारे बैंक सरकारी और प्राइवेट एक स्पेशल लोन दर देते हैं आर्म्ड फोर्सेस के लिए। उस केस में ब्याज भी कम होता है और कुछ एडिशनल फैसिलिटी भी मिल सकती है। ये एक फैसिलिटी दी गई है सरकार के सौजन्य से for women and man in uniform. हम सबकी ज़िंदगी में कुछ पड़ाव ऐसे आते हैं जो कि बहुत ज़रूरी होते हैं, बहुत बड़े होते हैं और हम बरसों इंतज़ार करते हैं कि कब वो दिन आएगा और उसके लिए हम बहुत दिलों जान से सेविंग्स भी करते हैं। तीन सबसे बड़े जो ऐसे पड़ाव होते हैं वो होते हैं बच्चों की शिक्षा, बच्चों की शादी और सेवानिवृत्ति यानी रिटायरमेंट, जब आप काम करना बंद कर देंगे। अब इन पड़ावों के लिए अगर आपको प्लान करना है, सबसे इंपॉर्टेंट है सेविंग्स। सेविंग्स जितनी ज़्यादा होंगी उतना अच्छा है, सेविंग्स कम होंगी तो इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा कम होगा और ये पड़ाव दूर दूर होते रहेंगे, ज़्यादा पैसा इकट्ठा नहीं हो पाएगा। इसलिए शुरुआती दिनों में सेविंग्स ज़्यादा हो तो अच्छा है, क्योंकि उसका जिम्मेदारी भी बढ़ जाएँगी, खर्चे भी बढ़ जाएँगे। और शुरुआती सेविंग से अगर आप कुछ इनकम बना सकते हैं, यानी कि जैसे मैंने एग्जांपल दिया था, आपने एफडी करी, एफडी से कुछ ब्याज आ रहा है, या कोई आपने ज़मीन खरीदी है जिस पे एक दुकान है, दुकान किराए पे चढ़ी हुई है, उससे कुछ किराया आ रहा है, तो ये सब चीज़ें आपकी सैलरी में ऐड हो जाती हैं, तो आपका सेविंग करने का रेट बढ़ जाता है। अब सेविंग के लिए मैंने आपको बताया था आसान तरीका होता है फिक्स्ड डिपॉजिट, सबसे इजी तरीका है। कुछ सेविंग जो आपको सेवानिवृत्ति के बाद के लिए हैं वो ऑटोमेटिकली आप आपके पेंशन से, ग्रेचुटी से, प्रोविडेंट फंड से, पीपीएफ से हो जाती हैं। पर ये काफ़ी होनी ज़रूरी नहीं है कि इनके बेस पे आप आगे के बचे हुए 20, 25, 30 साल व्यतीत कर पाएँ और अपने परिवार को अच्छी ज़िंदगी दे पाएँ। इन इंस्ट्रूमेंट्स के अलावा मैंने आपको बताया बॉन्ड्स भी होते हैं जिनमें इंटरेस्ट थोड़ा ज़्यादा होता है, रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है। अगला जरिया होता है स्टॉक मार्केट।
जो बड़ी बड़ी कंपनी होती हैं वो अपने शेयर जारी करती हैं और जैसे जैसे कंपनी बढ़ती है वैसे वैसे उन शेयर्स के दाम बढ़ते जाते हैं। शेयर मार्केट में रिस्क होता है, पैसा आपका थोड़ा सा कम ज़्यादा हो सकता है, वर्स्ट केस में डूब भी सकता है। इसलिए सेबी हमेशा बोलता है कि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट में रिस्क होता है। स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हैं तो उसके कुछ तरीके होते हैं। एक तो होता है आप सीधे शेयर खरीद सकते हैं। अगर आपने डीमैट अकाउंट खोला है तो आपको जो कंपनी पसंद है उसके शेयर जाके आप डायरेक्टली खरीद सकते हैं स्टॉक मार्केट से। हो सकता है उससे कोई डिविडेंड इनकम भी आती रहे। डिविडेंड का मतलब होता है कंपनी को जो मुनाफा होता है उस मुनाफे का कुछ हिस्सा वो अपने शेयर होल्डर्स का शेयर करता है। मान लीजिए आपने कोई शेयर खरीदा है जो सौ रुपये का है, उस कंपनी को पाँच रुपये पर शेयर मुनाफा हुआ, उन्होंने बोला कि वो दो रुपये अपने शेयर होल्डर से शेयर करेंगे, तो आपको सौ रुपये के शेयर पे दो रुपये का डिविडेंड मिल गया। सौ रुपये का शेयर कंपनी के साथ वैसे भी बढ़ता रहेगा, हो सकता है अगले साल वो एक सौ पाँच का, एक सौ दस का, एक सौ बीस का हो जाए। अगर कंपनी की हालत थोड़ी सी खराब हुई तो हो सकता है वो शेयर सत्तर अस्सी रुपये का गिर जाए, पचास रुपये गिर जाए। कंपनी की हालत जब सुधरेगी वो शेयर फिर से बढ़ जाएगा। अब शेयर मार्केट की नॉलेज बहुत कम लोगों को होती है, ज़्यादातर लोग उसमें नुकसान ही करते हैं क्योंकि उनको नॉलेज नहीं होती, गलत शेयर खरीद लेते हैं। तो उस केस के लिए म्यूचुअल फंड बनाए गए हैं। म्यूचुअल फंड की रिटर्न डायरेक्ट शेयर से हो सकता है थोड़ी सी कम हो, स्पेशली अगर आप बड़े शेयर से कंपेयर करें जो ज़्यादा अच्छा ग्रो कर रहे हैं। आप हर महीने भी पैसा लगा सकते हैं, उसको बोलते हैं S I P, systematic investment plan. आप उसमें कभी कभार भी पैसा डाल सकते हैं कि भाई पैसा जब हो तब डाल दीजिए, या कभी मार्केट गिरी है तब डाल दीजिए। म्यूचुअल फंड की तरह से एक और ऑप्शन होता है ई टी एफ, थोड़ा सा फर्क होता है उसमें मैं इस वीडियो में नहीं पढ़ूंगा, पर आप मान सकते हैं कि दोनों काफी हद तक एक दूसरे के जैसे ही होते हैं। म्यूचुअल फंड और ई टी एफ कई तरह के हो सकते हैं, जैसे कुछ ई टी एफ या म्यूचुअल फंड होते हैं जो कि पचास सबसे बड़ी कंपनीज में पैसा लगाते हैं। कुछ हो सकते हैं ऐसे हों जो कि डिफेंस के शेयर खरीदें। आपको जो थीम पसंद है, जिसमें लगता है आपको कि पैसा ज़्यादा बन सकता है, जिसमें देश प्रगति कर रहा है तो खर्चा ज़्यादा होगा सरकार का हमारा, उस थीम पे आप पैसा लगा सकते हैं। तो शेयर, ई टी एफ और म्यूचुअल फंड, ये तीन तरीके हैं जिससे कि आप पैसा लगा सकते हैं। इन सब के लिए डीमैट होना ज़रूरी है, जो कि आपके सेविंग बैंक अकाउंट के साथ आप आसानी से खोल सकते हैं। और ज़्यादातर डीमैट अकाउंट आपको ट्रांजैक्शन भी ऑनलाइन करने की फैसिलिटी देते हैं। पूरी सेफ्टी होती है, आपके मोबाइल पे ओ टी पी आएगा हर ट्रांजैक्शन के लिए, पैसा आपके सेविंग बैंक अकाउंट से ही जाएगा और वहीं पे जमा होगा। तो जो डिविडेंड है वो भी उसी अकाउंट में जमा होगा, आपको कहीं ढूंढने जाने की जरूरत नहीं है। ऐसे ही जब आपका ई टी एफ या आपका म्यूचुअल फंड जब पूरा हो जाएगा, यानी कि मान लीजिए आपने पाँच साल दस साल के लिए लिया था और उसका उसकी अवधि पूरी हो गई है, आपने बोला है कि भाई इसको रिडीम कर दो, उसको खत्म कर दो, तो वो पैसा सीधे आपके अकाउंट में जमा हो जाएगा। आपको कहीं चेक वेक नहीं मिलेगा, आपको कहीं जाके लाइन में नहीं लगना है, सीधे पैसा आपके अकाउंट में आके जमा हो गया, कोई टेंशन की बात ही नहीं है। अगर आप अपनी ज़िंदगी को एक रोड माने तो उस रोड में अलग-अलग पड़ाव आते हैं, एक साल, दो साल, पाँच साल, दस, बीस। मान लीजिए आप अपनी नौकरी आज शुरू कर रहे हैं बीस बाईस साल की उम्र में, तो आपके पास में बहुत सारे पड़ाव हैं आगे। तो हर पड़ाव के हिसाब से आपको क्या प्लानिंग करनी है वो अलग-अलग होती है। जैसे अभी आपका मान लीजिए पहला बच्चा पैदा हुआ है, तो अब उसका स्कूल होगा, वो कब शुरू होगा? तकरीबन आठ से पाँच साल बाद। वो कॉलेज कब जाएगा? आठ से तकरीबन अठारह बीस साल बाद। शादी कब होगी? तकरीबन पच्चीस साल के बाद। अगर आपने अभी अभी नौकरी शुरू करी है तो आपकी रिटायरमेंट कहाँ पर है? तकरीबन 40 साल बाद में भी। तो काफ़ी समय है आपको आज जो आप पैसा डालेंगे उसको बढ़ाने के लिए। आगे मैं आपको दिखाऊँगा कि एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको बोलते हैं कंपाउंडिंग। उसमें क्या होता है कि मान लीजिए आपने आज सौ रुपये इन्वेस्ट किया है, अगले साल वो हो गया 105, अब दूसरे साल में 105 पे पैसा ग्रो करेगा, 100 पे नहीं। तो अगली बार आपको पाँच रुपया नहीं मिलेगा, आपको छह रुपया मिलेगा, 111। उसके बाद आपको 116 नहीं मिलेगा, 117 मिलेगा, ब्याज पे ब्याज मिलेगा। तो पैसा आपका काफी तेजी से बढ़ता है अगर आप उसको ज्यादा समय दे दें ग्रो करने के लिए या बढ़ने के लिए। तो अगर आपका पड़ाव दूर है और आप थोड़ी रिस्क ले सकते हैं तो ऐसी चीज़ में लगाएँ उस पड़ाव के लिए जिसमें ग्रोथ ज़्यादा होने के चांस हैं। बीच में हो सकता है कुछ साल मार्केट ख़राब हो और थोड़ा नुकसान में रहे आपका पैसा, या जो पैसा बढ़ चुका था वो थोड़ा कम हो जाए, पर फिर दोबारा बहुत समय है वो दोबारा बढ़ जाएगा। ये मान के चलेंगे अगर और रिस्क लेंगे तो अपनी इन्वेस्टमेंट को काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर सकते हैं। अब जो पड़ाव आपके काफ़ी पास है, एक साल में, दो साल में, उसके ऊपर रिस्क लेना शायद उतना वाजिब नहीं होगा। अब मान लीजिए जब बच्चा आपका पैदा हुआ था, एक साल का था, आपने उस टाइम पे कुछ पैसा डाला था या कोई एसआईपी किया था मान लीजिए एक म्यूचुअल फंड में, और आप पंद्रह साल से उसमें पैसा डाले जा रहे हैं। मान लीजिए आप एक लाख रुपया हर साल का डालते हैं तो पंद्रह लाख तो मूल डाल चुके हैं। अगर मार्केट ठीक से चली है तो हो सकता है अभी तक वो पैसा तीस चालीस लाख पचास लाख रुपए भी बढ़ गया हो। ये मैं सिर्फ अनुमानित बोल रहा हूँ, ऐसी कोई गारंटी नहीं होती। अब आपके पास में तीन साल बचे हैं, ये बच्चा कॉलेज जाएगा। अब आपको लग रहा है कि पैसा काफी बढ़ चुका है, मार्केट भी हाई है, जैसे आजकल काफी हाई है, तो अब तीन साल अगर आप और रुकते हैं तो आप रिस्क को बढ़ा रहे हैं। इस टाइम पे पैसा सारा या मे बी आधा निकाल लीजिए और उसको बैंक में सेफ रख दीजिए एफडी की तरह से, उस पर भी ब्याज आएगा, उतना तेज ग्रो नहीं करेगा, पर अब सेफ्टी बढ़ गई। ऐसे जो आप लंबे समय के लिए इंस्ट्रूमेंट चूज कर रहे हैं, मान लीजिए कोई एसआईपी कर रहे हैं, अगर उस पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन लग रहा है, यानी कि टैक्स कम लग रहा है या जीरो परसेंट टैक्स लग रहा है, तो वो काफी अच्छा है। अगर आप एफडी में रखेंगे बीस साल के लिए पैसा तो तीस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा और सरचार्ज ला के बत्तीस तैंतीस परसेंट हो जाएगा, तो तकरीबन बीस एक परसेंट का तो आपका नुकसान वैसे ही हो जाएगा। अब एक प्रश्न आपके दिमाग में होगा कि इक्विटी, ईटीएफ, म्यूचुअल फंड ये कैसे डिसाइड करें। सेबी के रूल्स के तहत ये एडवाइस मैं आपको इस वीडियो में बिल्कुल नहीं दे सकता हूँ, मैं रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर नहीं हूँ, तो उसके लिए आपको कोई एक्सपर्ट ढूंढना पड़ेगा जो सेबी से ऑथराइज्ड है इस राय को देने के लिए। बेसिक नॉलेज के लिए यूट्यूब के ऊपर भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, पर सोच समझ के पैसा लगाइएगा, आपके खून पसीने की कमाई है, गलत राय की वजह से डूबनी नहीं चाहिए। भारत का जीडीपी तकरीबन चार ट्रिलियन डॉलर के आसपास है। अनुमानित है कि अगले कुछ सालों में हम सात या आठ ट्रिलियन डॉलर को क्रॉस कर जाएँगे। इस सपने को पूरा करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट एक काम जो है वो है Women Empowerment या महिला सशक्तिकरण। देश में आज भी महिलाएँ व्यवसाय या नौकरी में बहुत कम इन्वॉल्व रहती हैं। ये सेक्शन डेडिकेटेड है भारतीय महिलाओं के लिए जिनकी उम्र 18 से ऊपर है और रिटायरमेंट यानी कि तकरीबन 60-65 साल से कम है।
इस सेक्शन में महिला आप खुद हो सकती हैं, आपके स्पाउस या आपकी वाइफ हो सकती हैं। अगर आपकी बिटिया बड़ी हो गई है या आपकी बहन साथ में रहती है या फिर आपकी माताजी की उम्र अभी पैंसठ क्रॉस नहीं हुई है, तो ये सब महिलाएँ इस सेक्शन से प्रेरणा लेके आमदनी और फाइनेंस की राह पे आगे बढ़ सकती हैं। अब अगर परिवार में एक से ज़्यादा लोग काम करें तो सबसे बड़ा जो फायदा होता है वो है दुगनी आय का। हो सकता है एक जने की तनख्वाह बीस हजार रुपये महीना हो, एक जने की पच्चीस हजार हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है कंबाइंड तनख्वाह से जो कि पैंतालीस हजार है। अब आप सडनली बहुत सारी चीज़ें ज़्यादा अफोर्ड कर सकते हैं, सेविंग ज़्यादा कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा कर सकते हैं, घर बड़ा ले सकते हैं। बहुत सारी दुनिया बदल जाती है आपके लिए अच्छे के लिए अगर आय दुगनी हो जाए। एक चीज़ और समझिए कि अगर दो जनों की तनख्वाह आ रही है, अगर एक की तनख्वाह किसी वजह से टेम्परेरीली कुछ समय के लिए कम हो जाए, या मान लीजिए जो परिवार के अंदर जो मुख्य सदस्य हैं वो चाहते हैं कि भाई मैं कोई बिजनेस ट्राई करूं, कोई दुकान डाल लूं या कोई कामकाज शुरू करूं, तो उस टाइम पे एक तो इन्वेस्टमेंट लगेगी, दूसरा तनख्वाह नहीं आएगी। तो काफ़ी लोग तो उस रिस्क को इसलिए नहीं ले पाते कि भाई उस छः महीने, साल भर, दो साल भर तक तक घर कैसे चलेगा। अब अगर आपकी ये वाली दूसरी आय चल रही है तो राह आसान है, आप रिस्क ले सकते हैं। हाँ, इस समय में पैसा कमाएगा तो कुछ खर्चे कम करने पड़ेंगे, पर अगर जो कामकाज आप शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं अगर वो चल निकला तो सोचिए क्या होगा, आगे की जिंदगी तो हो सकता है बहुत अच्छी हो जाए। तो उस रिस्क को लेने के लिए दो इनकम होना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे आपके बच्चे बड़े हो रहे हैं उम्र के अंदर, वो स्कूल जाते हैं, वो कॉलेज जाते हैं, पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, बहुत अच्छी चीज़ है। पर हमारे देश में इन जनरल एक टेंडेंसी है कि बच्चों को कुछ काम नहीं करने देना चाहिए। कुछ तो लीगल भी प्रावधान होते हैं कि चाइल्ड लेबर नहीं होनी चाहिए, वो I agree कि नहीं होनी चाहिए, पर काफ़ी चीज़ें हैं बच्चों को आनी चाहिए ज़िंदगी में, उनको बचा के नहीं रखना है। अगर उनकी उम्र बढ़ रही है और आपके यहाँ कोई दुकान है, उसके बाद थोड़ा टाइम वो बैठ सकते हैं, कुछ व्यापार के गुर सीख सकते हैं, पैसा गिनना, पैसा बढ़ाना, नुकसान बचाना, क्या चीज़ जल्दी ख़राब होती है, क्या चीज़ ज़्यादा ख़राब होती है, क्या चीज़ की डिमांड ज़्यादा होती है, क्या चीज़ सुबह बिकती है, क्या चीज़ शाम को बिकती है। अगर वो गुर आपके बच्चे जल्दी सीख जाएँ सत्रह अठारह साल की उम्र में तो बहुत अच्छी बात है। बच्चों को भविष्य के लिए तैयार करना कोई गलत चीज़ नहीं है। अब ये मैंने अभी क्यों बोला, क्योंकि अगर आपकी बिटिया बड़ी हो रही है और अठारह साल की उम्र की हो गई है तो वो microfinance का लोन ले सकती है। अब microfinance क्या होता है, हम उसकी बात अब करेंगे। हिंदुस्तान में आज भी काफ़ी सारे छोटे शहर या गांव ऐसे हैं जहां पर बैंक्स अवेलेबल नहीं है। वहां पे जो ज़रूरतें होती हैं, जैसे पैसा जमा करना, लोन लेना, उसको पूरा करने के लिए कुछ स्पेसिफिक संस्थाएं हैं जिनको बोलते हैं microfinance. ये एक रेगुलेटेड इंडस्ट्री है, ये वित्त मंत्रालय के सारे निर्देशों का पालन करते हैं। इनका मेन काम होता है जो देश में महिलाएं हैं जिनके पास में ग्रोथ की, आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटीज कम है, उनको छोटे लोन दे जिससे कि वो खुद अपने आप में सक्षम हो सके। लोन में किसी तरह की कोई गारंटी नहीं चाहिए होती, यानी कि आपको कोई टू व्हीलर, घर, ज्वेलरी कुछ गिरवी नहीं रखना है, क्योंकि इसमें कोई कोलेट्रल नहीं होता है, इसलिए ब्याज दर ज़्यादा होती है 20 से 24 परसेंट के बीच में। कुछ कंपनियां इससे भी ज़्यादा लेती हैं, पर मैं आपको ये एग्जांपल लेके बताऊंगा कि ये ब्याज दर बहुत ज़्यादा क्यों नहीं है। ये लोन मिलता है गांव के अंदर या छोटे शहरों के अंदर। तकरीबन चार से पांच महिलाएं मिलके एक ग्रुप बना लेती हैं और वो सब मिलके कहती हैं कि हम सब एक दूसरा ख्याल रखेंगे, अगर एक जने को प्रॉब्लम आई उसको लोन चुकाने में कोई दिक्कत आ रही है तो हम बाकी चार लोग उसका ख्याल रखेंगे, उसकी ईएमआई या ईडब्ल्यूआई यानी वीकली इंस्टॉलमेंट, मंथली नहीं, वो हम चुका देंगे। आपको चाहिए होता है एक प्रमाण पत्र जैसे Aadhaar card, PAN card, voter ID, जो बताता है कि आप उस गांव और उस घर में रहते हैं, ये आपका पता है, और आपकी उम्र का प्रूफ उन कागजों के बेस पे चेक किया जाता है कि आपने कोई पुराने लोन तो नहीं ले रखे हैं जिनकी आपने किस्तें चुकाई नहीं है। ये सब चेक करने के बाद में microfinance कंपनी आपको पैसा दे देती है। वो पैसा किस किस चीज़ के लिए मिल सकता है? मान लीजिए आप गांव के अंदर कोई मवेशी खरीदना चाहते हैं तो वो खरीद सकते हैं। अगर आपको लगता है कि टू व्हीलर खरीदने से आप पैसा ज़्यादा कमा पाएंगे तो आप वो खरीद सकते हैं। अगर आपके पास कोई दुकान है, उसमें आपको लगता है कि एक बड़ा फ्रिज रख के हम सामान ज़्यादा अच्छा रख सकते हैं, सामान कम खराब होगा, बिक्री बढ़ जाएगी, तो वो खरीद सकते हैं। कोई मिक्सिंग ग्राइंडिंग की मशीन खरीदनी है वो खरीद सकते हैं। आपको दुकान डालनी है और दुकान के लिए वर्किंग कैपिटल चाहिए सामान खरीदने के लिए, आप वो भी कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आपने एक दुकान डाली है, उस दुकान के अंदर एक छोटा सा चिप्स का पैकेट किसी भी कंपनी का ले लीजिए, मैं एग्जांपल के लिए लेज लिख रहा हूँ। ये पैकेट छोटा वाला जो सबसे छोटा होता है तकरीबन चार रुपये लागत पे आता है और पाँच रुपए का बिकता है। अब कहने को ये एक रुपया है, पर अगर आप इसमें परसेंटेज लगाएं तो पच्चीस परसेंट मुनाफा है। पच्चीस परसेंट मतलब अगर आप सुबह स्टॉक लेके आए हैं और शाम तक ये पैकेट बिक गया तो आपने एक दिन में पच्चीस परसेंट कमा लिया। अब जो लोन है वो तो पच्चीस परसेंट या बीस परसेंट पूरे साल मिलेगा। तो जो पूंजी पर वापसी है, रिटर्न ऑन कैपिटल, वो इस काम के थ्रू काफ़ी अच्छी होती है अगर आपने पैसा ठीक से इन्वेस्ट किया है, सही जगह इन्वेस्ट किया है। मैं आपको एक एग्जांपल और देता हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैंने दो साल के आसपास एक microfinance कंपनी में काम किया जहाँ हम बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश कई जगह गाँव के अंदर जाते थे और देखते थे कि वहाँ पे लोगों की ज़रूरतें कैसी हैं। एक बार मैं एक उड़ीसा के गाँव में गया था, वहाँ पे जाके मैंने मीटिंग के अंदर पूछा कि क्या आप लोग पहली बार लोन ले रहे हैं? ज़्यादातर महिलाओं ने बोला नहीं, हमारा ये तो चौथा या पांचवा लोन है। मेरे लिए वो बहुत सरप्राइज की बात थी कि ये क्या हो रहा है यहाँ पर। तब पता लगा कि महिलाएं यहाँ पर हर साल एक मवेशी खरीदते हैं, एक साल तक किश्त चलती है, एक साल में मवेशी उनका हो जाता है, किश्तें खत्म हो जाती हैं। भूसा पानी सब खेतों से आता है या फ्री होता है। जब ईडब्ल्यूआई खत्म हो जाती है, जब लोन चुकता हो जाता है, तो मवेशी हो गया उस फैमिली का, आगे की जो भी इनकम आएगी वो हो गई उस फैमिली की कंप्लीट फुल इनकम। अब अगले साल एक मवेशी और ले लो तो दो साल के बाद इनकम डबल हो जाएगी। एक मवेशी की कम से कम सात आठ साल की उम्र होती है जब वो आपको प्रॉफिट दे सकता है। हर साल बढ़ाते जाओ, अगर परिवार में सदस्य ज़्यादा हैं और आपके इलाके में खपत है तो और बढ़ाते जाइए, कोई आपको रोकेगा नहीं। ये सिर्फ आपकी अपनी क्षमता और आपका अपना निर्णय है। अब एक दो चीज़ें होती हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या नहीं करना। जो पैसा आपने उधार लिया है microfinance कंपनी से, उससे आपको वो सामान खरीदना है जिससे आपकी इनकम बढ़ेगी। इसको बोलते हैं इनकम जनरेशन लोन। अगर आपने टू व्हीलर खरीदा पर वो टू व्हीलर पैसा बढ़ाने के काम नहीं आ रहा तो उसकी किश्त कहाँ से चुकाएंगे? जो किश्त है तकरीबन उतना पैसा नया आपके परिवार में आना चाहिए। अगर आपने किश्त पे डिफॉल्ट कर दिया तो नब्बे दिन बाद आपका एनपीए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट की तरह आप मार्क हो जाएंगे, आपके आधार कार्ड के ऊपर निशान आ जाएगा। जब तक आप उस लोन को आगे चुकता नहीं करेंगे आपको नया लोन कहीं से नहीं मिलेगा। तो इसलिए लोन जिस काम के लिए लिया है उसी काम पे पैसा खर्च करना बहुत जरूरी है। उसको मैंने पहले लाइबिलिटी का कॉन्सेप्ट बताया था, लाइबिलिटी में नहीं लगाना है, एसेट बनाने में लगाना है। दूसरा, अगर परिवार में हाथ ज़्यादा है कमाने के लिए तो तीन चार लोन भी ले सकते हैं चाहे तो, पर देख के लीजिए कि लोन जिस काम के लिए ले रहे हैं। मान लीजिए आपने चार मवेशी पाल लिए, तो ऐसा ना हो कि जितना आप उनसे सामान बना पा रहे हैं उतने की गांव में खपत नहीं है, क्योंकि अगर हर घर में बेचने के लिए दूध है तो खरीदेगा कौन। एक चीज़ और एक कोशिश करें कि रिस्क उतना लें जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने दुकान डाली, दुकान डालते ही बाढ़ आई, बाढ़ से दुकान का नुकसान हो गया, अब किश्त कहाँ से देंगे। Women Empowerment, महिला सशक्तिकरण के लिए दो तीन कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, वो और बता देता हूँ। एक तो महिलाएं अपनी इनकम जनरेट कर रही हैं, यानी कि अपना पैसा खुद कमा रही हैं, तो अपना सेविंग बैंक अकाउंट अलग खोलिएगा, उसको अपने हस्बैंड के साथ में मत रखिए। आप चाहें तो एक और नया अकाउंट ज्वाइंट में खोल लीजिए जिसमें पहला नाम आपका है, दूसरा आपके हस्बैंड का है। अगर ये पैसा अपने हस्बैंड की इनकम में डालेंगी, उनके सेविंग में रखेंगी, तो इस पे जो टैक्स बनेगा वो आपके हस्बैंड के टैक्स में जुड़ जाएगा और उससे आपकी कमाई कम हो सकती है। अब अगर आपने अपना नया सेविंग अकाउंट खोलने का सोच लिया है, उसका मिनिमम बैलेंस जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मान लीजिए मिनिमम बैलेंस हज़ार रुपये या पाँच हज़ार रुपये और आपने उतना पैसा नहीं रखा तो बैंक पेनल्टी लगा देगा और वो पेनल्टी आपको देनी पड़ेगी, कोई माफ़ी नहीं मिलेगी उसके लिए। अगर मिनिमम बैलेंस ज़्यादा लग रहा है तो बैंक से पूछिए कोई कम मिनिमम बैलेंस या जीरो बैलेंस का अकाउंट है क्या। सरकार की तरफ से भले वो स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, काफ़ी सारी स्कीम्स होती हैं जो महिलाओं के लिए बनाई जाती हैं। काफ़ियों में कर का लाभ मिलता है, कुछ व्यवसायों में तो जीरो परसेंट पे भी इंटरेस्ट मिल जाता है। जो सरकार ने ऑलरेडी कदम उठाए हुए हैं महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए, उनका फायदा जरूर लेना है। वो स्कीम आपके लिए ही बनाई गई है, कोई मतलब ही नहीं उनको छोड़ने का। अगर अभी तक आपने यूपीआई यूज़ करना शुरू नहीं किया है तो यूपीआई जरूर सीखें। उसका रीज़न यह है कि कैश घर में रखने का आज के ज़माने में कोई फ़ायदा नहीं है। यूपीआई फ्री सर्विस है, सौ रुपये, पाँच रुपये, दो रुपये जो ट्रांसफ़र करना है आप यूपीआई से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। पैसा सेफ है, आपके मोबाइल और आपके पिन और आपके ओटीपी के बिना कुछ काम नहीं होता। मैंने पहले आरडी और एफडी की बात करी थी। अगर आपके व्यवसाय से कंटिन्यूस पैसा आता है सौ, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, तो एफडी और आरडी दोनों यूज़ करिए। अगर आप पाँच सौ रुपये महीने के बचा पा रहे हैं और उसकी एक आरडी करा देते हैं, साल के एंड में छः हज़ार रुपये प्लस कुछ ब्याज जमा हो जाएगा। छोटी बात नहीं है। जब मौका लगे, जब पैसा इकट्ठा हो जाए, छोटी बड़ी संपत्ति ले लीजिए। संपत्ति का मतलब जरूरी नहीं है प्रॉपर्टी हो, कुछ सोने का गहना ले लिया, कोई एफडी कर दी, कोई इक्विटी में शेयर में पैसा डाल दिया, एक कोई ईटीएफ या कुछ समझ में आ जाए अगर आपके पास तो डाल दीजिए लमसम पैसा। इस तरह का पैसा कुछ भी इन्वेस्ट करें तो बाजार के जोखिम समझ के करें, जिससे भी एडवाइस लें वो रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर हो या उसकी एक्सपर्टीज होनी चाहिए इस काम में। ऐसा ना हो कि पैसा आपका ऐसी स्कीम में लगा दे जिसमें उनका कुछ फायदा हो रहा हो और आपका नुकसान हो जाए। अगर हमारे देश में पाँच से दस करोड़ महिलाएं नया कोई माइक्रो बिजनेस शुरू कर दें, मुझे लगता है अगले कुछ साल में एक ट्रिलियन तो कम से कम इस कारोबार से ही एडिशनल बन सकता है हमारे जीडीपी में। आपका पैसा, आपकी सेविंग्स, इन्वेस्टमेंट्स, आपके खर्च एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल वो नंबर कितना बदल जाएगा हम उसको सोच भी नहीं सकते। इस सेक्शन में मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखाऊंगा, उनको देख के आपको आइडिया लग जाएगा कि आपका पैसा कितना बढ़ सकता है, कितना पैसा आपको एक्चुअल में चाहिएगा पाँच साल दस साल बाद जब आपको उस पैसे को खर्चना होगा। सबसे पहले आपको बताता हूँ कि अगर आप पाँच हज़ार रुपये हर महीने जमा करते हैं और सात परसेंट पे रखते हैं, ये एक आरडी का एग्जाम्पल है, तो वो पैसा एक साल दो साल में कितना बढ़ सकता है। हर महीने आप पाँच हजार रुपए की किस्त जमा कर रहे हैं, पहले महीने में पाँच हजार गया, उस महीने का ब्याज बना उनतीस रुपए, अगले महीने आपने पाँच हजार रुपए और दिए तो कुल पैसा हो गया दस हजार उनतीस रुपए। जब आप बारह महीने पे पहुंचेंगे तो आपका मूल ही साठ हजार रुपए हो गया है, ब्याज मिला के आपका पैसा हो जाएगा बासठ हजार तीन सौ चौबीस रुपए। दो हजार तीन सौ चौबीस रुपए है आपका इंटरेस्ट इनकम। अगर आप इस आरडी को दो साल के लिए करते हैं तो बासठ हजार का एक लाख चौबीस हजार नहीं होगा, एक लाख उनतीस हजार हो जाएगा। अब यही पैसा अगर आपने आरडी में लगा के अपने अकाउंट में जमा होने दिया होता, मान लीजिए तनख्वाह है और आप उसको सिर्फ जमा होने दे रहे हैं, तब क्या होता, सेम अमाउंट है पाँच हजार रुपये, ब्याज दर है तीन परसेंट, बारह महीने के एंड में मूल रहेगा साठ हजार और उस पैसे के हो जाएंगे साठ हजार नौ सौ तिरासी रुपये, ब्याज मिलेगा नौ सौ तिरासी रुपये, यहाँ मिला था आपको दो हजार तीन सौ चौबीस रुपये। ऐसे ही दो साल बाद वो पैसा हो जाएगा एक लाख तेईस हजार आठ सौ रुपये, जबकि अगर आप उसको आरडी में डालेंगे तो एक लाख उनतीस हजार एक सौ चौवन रुपये हो सकता है। अब अगला एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर आपने जो सात परसेंट पे पैसा एसआईपी किया था, सात परसेंट की जगह अगर आप दस परसेंट पे कर सकते हैं, हो सकता है ये एसआईपी किसी म्यूचुअल फंड में हो। यहाँ पे हमने देखा था बारह महीने बाद मिला था बासठ हजार तीन सौ और चौबीस महीने बाद मिला था एक लाख उनतीस हजार। इस केस में यहाँ मिलेगा तिरसठ हजार तीन सौ यानी एक हजार रुपये ज़्यादा, और एक लाख तैंतीस हजार तीन सौ यानी तकरीबन चार हजार रुपये ज़्यादा। तो अगर आप रिस्क थोड़ा सा बढ़ाते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपकी इनकम भी बढ़ती है। अब थोड़ा देखते हैं एसआईपी लंबी ड्यूरेशन के लिए बीस साल में क्या हो सकता है। आपने एसआईपी किया है पांच हजार रुपए का, अनुमानित पंद्रह परसेंट पर साल ग्रोथ होगी। ये एक बहुत अच्छा रिटर्न है, कुछ ही म्यूचुअल फंड और कुछ ही ईटीएफ देख पाते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो बारह महीने तक कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं मिला है, पैंसठ हजार ही बढ़ा है। लगता है कि भाई इसमें क्या फायदा हुआ, हमने रिस्क भी ज़्यादा लिया और कुछ फायदा भी नहीं हुआ। पर अगर आप इसको आगे ले जाएंगे बीस साल तक, मैंने आपको बताया था कंपाउंडिंग, तो यहाँ पे जैसे कंपाउंडिंग में दो तीन हजार रुपये ज्यादा एक्स्ट्रा मिला था, दो सौ चालीसवें महीने में यानी बीस साल बाद आपको मिलेगा पैसा पिचहत्तर लाख अस्सी हजार सात सौ पिचहत्तर रुपए। आपने एसआईपी बढ़ाई नहीं है, आप वही पांच हजार रुपये डाल रहे हैं। आप ये भी कर सकते हैं कि आप थोड़ी तनख्वाह बढ़ जाए साल के बाद में तो उस एसआईपी को पांच हजार से बढ़ा के पांच हजार दो सौ रुपया कर दे, पांच हजार पांच सौ रुपया कर दे, तो उस केस में ये जो फाइनल रिटर्न है ये और भी ज्यादा हो जाएगा। ये ताकत होती है एसआईपी की और अच्छे रिटर्न की। अगर आप इस पैसे को एफडी में रखते तो ये रिटर्न काफी कम होता। ऐसे अगर आप बात करें खर्चे की, अगर मान लीजिए आपका घर का खर्चा पचास हजार रुपये महीना है और महंगाई की दर छह परसेंट पर साल है, तो पहले महीने आपको लगेगा पचास हजार रुपये, अगले महीने वो बढ़ के हो जाएगा पचास हजार दो सौ पचास, ऐसे करके हर महीने खर्चा बढ़ता जाएगा। अब ऐसा नहीं कि महंगाई हर महीने बराबर बढ़ती है, कुछ महीने कुछ भी नहीं बढ़ता है, कुछ चीज़ें सस्ती जाती हैं। साल के एंड में आपका जो खर्चा पचास हज़ार का था वो हो जाएगा तकरीबन बावन हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये। तो अगर आपकी तनख्वाह कम से कम इतनी नहीं बढ़ी तो आपकी सेविंग्स घट जाएँगी। अब इस खर्चे को अगर हम 20 साल तक ले जाएँ तो 20 साल बाद आपका महीने का खर्चा कितना हो जाएगा सोचिए, एक लाख चौंसठ हजार छह सौ छियासी रुपये। इसमें हमने सिर्फ इन्फ्लेशन की बात करी है। अब मान लीजिए आपके घर में सदस्य बढ़ गए, एक बच्चा पैदा हो गया या बच्चा स्कूल चला गया या कॉलेज चला गया, वो जो खर्चे ऐड होंगे वो अलग हैं। ये सिर्फ महँगाई दर है। जो खर्चा यहाँ पचास हजार में घर चल जाता था, आज से 20 साल बाद उसको चलाने के लिए एक लाख चौंसठ हजार या एक लाख पैंसठ हजार की इनकम लगेगी। तो आपको रिटायरमेंट के बाद हर महीने एक लाख चौंसठ हजार रुपये अपनी इन्वेस्टमेंट से, पेंशन से चाहिए। अगर आपकी पेंशन से तीस चालीस हजार रुपये महीना आना शुरू होगा, जो कि आपकी तनख्वाह के अनुरूप है अभी, तो उससे कुछ भी नहीं होगा बीस साल बाद। ये मान के चलिए, पैसा पेंशन से आए, पैसा इन्वेस्टमेंट से आए, पैसा बच्चों से आए, एक लाख पैंसठ हजार रुपये के आसपास चाहिएगा अगर इन्फ्लेशन, महँगाई दर छः परसेंट है तो। ये कॉन्सेप्ट अगर समझ में आ गया तो आप इन्वेस्टमेंट करेंगे इन्फ्लेशन को ध्यान में रख के। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यहाँ पे हमने टैक्स की तो बात ही नहीं करी, यानी कि छह परसेंट सिर्फ इन्फ्लेशन है। अगर आपके इस रिटर्न पे टैक्स लगा तो आपको तकरीबन दो लाख रुपए चाहिएंगे, जो टैक्स कट के एक लाख पैंसठ हजार रुपए रह जाएंगे, उससे थोड़ा ज़्यादा ही लगेगा। हम अब आखिरी सेक्शन में पहुंच गए हैं। कुछ विचार जिनमें से अगर एक या दो भी आपकी लाइफ में असर कर गए तो हो सकता है उससे ज़िंदगी बदल जाए। नेगेटिव थिंकिंग, नकारात्मक विचार एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपके आसपास कोई ना कोई लोग ज़रूर मिल जाएंगे आपको जो कि मान के चलते हैं कि गरीबी, बदनसीबी, हर तरह की तकलीफें उनकी किस्मत में लिखी हुई हैं, उनके परिवार के साथ में बंधी हुई हैं। ये पीढ़ीगत मानसिकता जो है अगर आपके दिमाग में आ गई, कोई ताकत आपको आगे बढ़ा नहीं पाएगी। आपके सामने अगर कोई पैसे का बैग रख के चला जाए, आप उसको उठाएंगे नहीं कि अरे इसमें कोई बम ना हो। वो बैग कोई और लेके चला जाएगा जो आपके लिए शायद भगवान ने भेजा हो। ऐसे कुछ नकारात्मक लोग होते हैं जो कि हमेशा नेगेटिव या उल्टा ही बोलते हैं, गिर ना जाए, चोरी ना हो जाए, आग ना लग जाए। वो दोस्त भी हो सकते हैं, रिश्तेदार भी हो सकते हैं, पड़ोसी भी हो सकते हैं। उनको बदल सकते हैं तो बदलिए, नहीं बदल सकते हैं तो उनसे थोड़ा दूर रहिए। आपको चाहिए लोग जो आपको बोले अरे मैं तेरे साथ खड़ा हूँ, आगे बढ़, बढ़ेगा काम, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। ऐसी विफलताओं का मनोज्ञान, एक बार प्रॉब्लम आ गई लाइफ में, एक बिजनेस फेल हो गया तो क्या जिंदगी भर छोड़ देंगे, कुछ नई चीज ट्राई नहीं करेंगे? कई लोग मिलेंगे आपको, बोलेंगे स्टॉक मार्केट में मैंने पैसा डाला था सब डूब गया। अरे भाई कब डाला था, किस शेयर में डाला था, कब निकाला था, बहुत चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। एक जिंदगी में एक जने का एक स्टॉक में कभी एक बार नुकसान हो गया तो इसका मतलब स्टॉक मार्केट ही खराब हो गई। वास्तविकता से भागना जो सच है, रियलिटी है, उससे कुछ मिलेगा नहीं। अब मान लीजिए परिवार के अंदर एक जमीन है जिसके ऊपर हम कुछ फसल उगाते हैं। उस परिवार में दो बच्चे हैं जो बड़े हो रहे हैं, पिता है जो उस खेत को अभी चलाता है। अब अगर ये दो बच्चे भी इसी काम को ज्वाइन कर लें तो तीन आदमी मिलके सेम खेत जोतेंगे, सेम काम होगा। ज्यादातर केस में होगा क्या कि एक बच्चा यहाँ पे काम करेगा, एक बच्चा कुछ भी नहीं करेगा और बाप आराम से चारपाई पे बैठेगा और काम उतना ही होगा। जब जिंदगी आपके कंट्रोल के बाहर हो जाती है, काफी लोग नशीले पदार्थों का सहारा ले लेते हैं, बीड़ी, सिगरेट, शराब, इनसे कुछ भी पॉजिटिव या सकारात्मक नहीं होगा। पैसे की टोटल वेस्टेज है, परिवार बर्बाद ही होगा, प्रॉब्लम तो एक भी सॉल्व नहीं होगा एक दिन के लिए भी।
निष्क्रिय संपत्ति का मतलब है कि मान लीजिए पैसा ज़्यादा बचता नहीं है, तो काफ़ी लोग क्या करते हैं कि भाई एक सोने की गिन्नी लेके डाल दी, छोटा सा एक प्लॉट खरीद के डाल दिया, मान के चलते हैं कि अरे चलो हमने कुछ तो इन्वेस्ट कर लिया, ना कुछ करने से तो कुछ अच्छा है। ये बढ़ के कितनी हो जाएगी उससे आपका कुछ होगा कि नहीं होगा दस साल बीस साल बाद, क्या इसके बेस पे आपका बच्चा पढ़ने चला जाएगा, क्या उसकी शादी हो जाएगी? मोस्ट प्रॉब्ली शायद नहीं होगी। एक आध छोटा मोटा कुछ इन्वेस्टमेंट करके अपने आप को बेवकूफ़ नहीं बना सकते हम कि हमने कुछ तो अचीव कर लिया, जीरो से बेटर है ना कुछ करने से। जब खुद को नहीं पता होता तो हम पूछते हैं किसी और से भाई कहाँ निवेश करें। ये टिप के बेस पे जो निवेश होता है ये खतरनाक हो सकता है। इसीलिए सेबी भी बोलता है कि रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से ही एडवाइस लेके स्टॉक्स में इन्वेस्ट करें। टिप के बेस पे कुछ इन्वेस्ट करना खतरनाक हो सकता है, ये समझ लीजिए। मान लीजिए कोई बोलता है कि फलानी कंपनी का शेयर खरीद लीजिए, क्या उसने खुद पैसा डाला है उसके अंदर? सबसे आसान तरीका जिंदगी की तकलीफों से भागने का, लॉटरी खरीद लो, क्या पता साल में, दो साल में, पांच साल में, दस साल में करोड़ रुपया अपने आप घर पे लाके दे जाए। करोड़ों लोगों में एक आदमी अगर आप हैं तो अलग बात है, वरना लॉटरी में इतना पैसा किसी का नहीं निकलता। कभी के बार हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार निकल गया, वो अलग बात है। लॉटरी की स्कीम बनाई गई इसीलिए कि करोड़ों लोगों से दस बीस रुपया, पचास रुपया ले लो और उनमें से दो चार को पैसा दे दो, जिससे कि वो जाके लाख लोगों को बताएं कि मैंने लॉटरी जीत ली। लॉटरी से अमीर बनने की कामना करना मेरे हिसाब से ज़्यादा फायदेमंद नहीं है। कुछ विकल्प ऐसे होते हैं जो शायद हमारे लिए नहीं बने हैं, वो किसी एक्सपर्ट के लिए होते हैं, उनको देख के हाथ डालिए। जैसे ट्रेडिंग, ट्रेडिंग किसी भी तरह की हो सकती है, स्टॉक्स में भी हो सकती है, सामान की भी हो सकती है। अगर आपको समझ में नहीं आता है पर आप ट्रेडिंग में लग गए तो नुकसान हो सकता है। ट्रेडिंग में एक प्रॉब्लम सबसे बड़ा क्या होता है कि आप इनिशियली पूरा पैसा नहीं देते हैं, आपने शायद दस परसेंट पैसा दिया हो, सामान ले लिया, अब नुकसान हो गया तो नुकसान तो हो ही गया, आपको बाकी नब्बे परसेंट पैसा भी देना पड़ेगा। स्टॉक मार्केट में कॉन्सेप्ट होता है एफ एन ओ। सेबी भी ने भी कई बार लोगों को बोला है कि नब्बे पचानवे परसेंट लोग इसमें पैसा जला रहे हैं, नुकसान खा रहे हैं, फिर भी लोग मानते नहीं है, उसमें लगे रहते हैं। एफ एन ओ एक्सपर्ट्स के लिए होता है जिनको ट्रेडिंग आती है, जो दिन रात यही काम करते हैं। सेम कैटेगरी में आता है क्रिप्टो। क्रिप्टो में नुकसान होने के चांस और भी ज़्यादा होते हैं। ये एक व्यवसाय है, जिन लोगों को समझ में आता है उन्हीं को करना है। पैसे के लिए जुआ खेलना किसी ऐप पे, गेम में, किसी दुकान पे, कैसीनो में, हर तरह का जुआ आपसे पैसे खींचने के लिए बना है, कमाने के लिए आपको कुछ नहीं मिलेगा। कुछ जगह पे लीगल जुआ होता है, वो एंटरटेनमेंट के लिए होता है, पैसा बनाने के लिए नहीं होता है। जुए से गरीबी कम नहीं होती है। कोशिश करके भविष्य के पैसा कम से कम खर्चना है। एग्जाम्पल है क्रेडिट कार्ड, तनख्वाह आई नहीं, जरूरत आज पूरी करने का मन है, जाके ईएमआई पे सामान खरीद लिया। ये भविष्य का पैसा जितना ज़्यादा आप खर्चते जाएंगे, आगे का पैसा कम होता जाएगा। आज अमेरिका में काफ़ी लोग चार से पाँच महीने आगे का पैसा खर्च चुके हैं। उनके पास में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो एक महीना सर्वाइव करने के लिए पैसा नहीं है। महंगी शिक्षा, शिक्षा बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत ज़रूरी चीज़ है। कुछ कोर्स, कुछ कॉलेज, कुछ एमबीए या कुछ ऐसे कोर्स आ गए हैं जो कि इतने महंगे हैं कि आदमी को लगता है कि भाई किसी तरह जुगाड़ करके मैंने अपने बच्चों को कोर्स करा दिया, तो उनकी ज़िंदगी बन जाएगी, हो सकता है बहुत पैसा कमा लें। देख के करिएगा कि जिन लोगों ने वो कोर्स किया है या जो वो कॉलेज जाके पढ़े हैं, उनको उसके मुकाबले तनख्वाह या नौकरी मिली भी है कि बेरोजगार घूम रहे हैं। वरना आपने उधार ले लिया या आपने रिजर्व सारे खत्म कर दिए, बच्चे को पढ़ा दिया, पर उसके बाद में पैसा आना उतना शुरू नहीं हुआ तो वो फजूल है। कुछ व्यवसाय ऐसे होते हैं जिनमें कि समय लगता है रिटर्न आने में, साल, दो साल, तीन साल लग सकते हैं। जैसे आप कोई फैक्ट्री डालिए, सेट करते करते दो चार महीने लग जाएंगे, फिर आप उसके प्रोडक्शन चालू करेंगे, फिर उसके लिए ग्राहक ढूंढेंगे, ग्राहक के पास में सामान बेचेंगे, पैसा आएगा और दो तीन महीने बाद। इतनी क्षमता ज़्यादातर नए बिजनेस में शुरू शुरू में नहीं होती। तो देख के बिजनेस लगाइएगा कि इसमें निवेश का चक्र कितना ज़्यादा लंबा है, कितने महीने या साल लगेंगे इस निवेश को पैसा बनाने में, जहां आपको पता लगेगा कि आपका बिजनेस चल भी रहा है कि नहीं चल रहा। फाइनल पॉइंट है, बच्चों की प्रतिभा के अनुसार उनसे आकांक्षाएं करें। हम में से काफ़ी माता पिता अपने अधूरे अरमान जो हम अपनी ज़िंदगी में नहीं कर पाए वो अपने बच्चों से उम्मीद रखते हैं। बच्चे में क्षमता है तो इंजीनियर, आईएएस, आईपीएस, डॉक्टर कुछ भी बनाइए, पर अगर बच्चे की क्षमता इंजीनियरिंग की नहीं है तो उसको इंजीनियरिंग के लिए धक्का देने से कुछ फायदा नहीं होने वाला। ये देखिए कि बच्चे में क्षमता किस चीज़ की है, किस जगह उसका हुनर है, और वहां इनकरेज करिए कि वहां जाके वो पैसा कमाए। आज की तारीख में देश में पैसा कमाने के लिए हजारों तरीके हैं, सिर्फ डॉक्टर इंजीनियर बनना आज की तारीख में ज़रूरी नहीं है पैसा कमाने के लिए। अगर आप अपने विचारों को थोड़ा बदलने को तैयार हों तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ। जब आप रिटायर होते हैं, सेवानिवृत्ति, यानी कि आपकी कंपनी, अगर आप फौज में हैं तो मे बी आपकी रेजिमेंट, अब उनको आपकी ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी काम करने की क्षमता खत्म हो गई है। तो रिटायरमेंट को आप नौकरी बदलने के बराबर मानिए। ये सोच के देखेंगे तो आपकी ज़िंदगी में कमाने के साल 10 से 20 साल बढ़ जाएंगे। बस आपको ये देखना है कि अगला काम क्या करना है। ज़िंदगी में कितने भी आपके वर्किंग आवर्स लंबे हों, कुछ समय ज़रूर अवेलेबल होता है, उस समय को कैसे यूज़ करना है। सबके पास मोबाइल फ़ोन है, हर मोबाइल फ़ोन पे यूट्यूब होता है। यूट्यूब आजकल सबसे बढ़िया माध्यम है कोई चीज़ नहीं सीखने का। आपको सिर्फ ये सोचना है कि मुझे क्या सीखना है। मान के चलिए कि हर रोज़ आधा घंटा अपने ऊपर कुछ तरह नई चीज़ सीखने पे लगाना है क्या। जब समय हो तो दुनिया में जिस काम की दिक्कतें आ रही हैं, जहाँ लोग काम करने वाले ज़्यादा नहीं है, वो कौशल सीखिए। एक सिंपल सी चीज़ है कि आज की तारीख में इंडिया में इतने रोड, इतने हाईवे बन रहे हैं, वो बन इसलिए रहे हैं कि उनके ऊपर बहुत सारे ट्रक चलेंगे, बहुत सारी बसेस चलेंगी, उनको कौन चलाएगा। अगर आप फौज में निचले लेवल्स पे हैं तो मे बी आप सोच सकते हैं कि जब रिटायरमेंट हो जाएगी तो उस काम को आप पाँच दस साल और कर सकते हैं। आजकल शहरों के अंदर स्किल्ड लोगों की, जैसे कारपेंट्री, प्लम्बिंग, लोग ही नहीं है, ऊल जलूल दाम चलते हैं, उसके बाद भी लोगों को काम नहीं करना आता। अगर इस तरह कोई स्किल आपके पास है या आपने सीख ली है तो आपको इतने काम मिल जाएंगे, नौकरी की जरूरत ही नहीं है। और ज़रूरी नहीं है अपने या अपने परिवार के बारे में नौकरियों की तरह सोचें, बिजनेस सोचिए, व्यवसाय, दुकान, दुनिया में बहुत सारी ज़रूरत होती है, नौकरियां लिमिटेड होती हैं, नौकरियों में बहुत ज़्यादा मारामारी है, एक नौकरी के लिए दस दस बीस बीस हज़ार लोग पहुंच जाते हैं। और जहां आप रहते हैं, शहर, कस्बा, गांव, वहीं क्यों रहना है? अगर वहाँ व्यवसाय नहीं बन पा रहा है, वहाँ नौकरियां नहीं है, कुछ प्रॉब्लम है, बदल लीजिए अपनी जगह। सबसे ज़्यादा लोग हिंदुस्तान में मुंबई, दिल्ली क्यों जाते हैं? क्योंकि वहाँ पे लोगों को लगता है कि वो अपनी ज़िंदगी बना सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के थ्रू आपको कुछ नई चीज़ें सीखने को मिली होंगी। अगर कोई डाउट है तो नीचे कमेंट में डाल दीजिए, मैं कोशिश करूँगा उसका जवाब दे दूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो व्हाट्सएप के माध्यम से अपने दोस्तों से शेयर जरूर करिएगा, जिससे थोड़ा बहुत फायदा उनका भी हो जाए। हो सकता है कुछ चीज़ें मैंने गलत बोल दी हो, उसके लिए एडवांस से माफ़ी चाहता हूँ। एक चीज़ मैंने पहले बोल दी, अभी बोल दूँ, मैं सेबी रजिस्टर्ड आर आई ए नहीं हूँ, रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर। ये वीडियो में जो भी मैंने बातें कही हैं वो एजुकेशन या शिक्षा के पर्पज़ के लिए की गई हैं। ये वीडियो निवेश की सलाह नहीं है। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। आपसे फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में। Thanks for watching.